तो जैसे इतने कार्यकर्ता हैं, उत्साही होते हैं, इतने साथ में चल रहे हैं। नंदी भाई चाय हमका लाओ हम बनाते हैं।
हम्म।
एकदम परफेक्ट बनी थी, कई सारे लोगों को टेस्ट कराया, खुद भी पिया, आपने मुझे परफेक्ट बनी ही नहीं बनी।
अच्छा, मंत्री जी लोग की चाय को कौन बुरा कहेगा?
कौन कहेगा मंत्री लोगों की चाय, यहाँ कोई मानते ही नहीं मुझे मंत्री।
बसपा इसकी पार्टी की आप पॉलिटिक्स कर रहे थे, मायावती पैसा लेकर टिकट देती हैं, ये आरोप लगता रहा है। मंत्री जी ब-, मंत्री बन गए तो और बहुत बड़ा काम है और पैसा देना पड़ता है, ये भी आरोप कई सारे लोग लगाते हैं। आपकी क्या कहानी है? टिकट मिलने का तो आपने बता दिया, मंत्रालय मिलने का? मंत्री हैं, सरकार हैं आप। कई कई इलाकों में हम जाते हैं, मुस्लिम मतदाताओं से मिलते हैं, वो कहते हैं कि सर बीजेपी की नीतियां अच्छी हैं, मान लीजिए हम ये मान भी लें, तो ये 80 और 20 क्या है? क्या हम 20 उनके एजेंडे में शामिल नहीं हैं, उनके पॉलिटिकल मोटिव में शामिल नहीं हैं हम? अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री का क्या सोचना है इस पर? नमस्ते, मेरा नाम सिद्धांत है और the Lallantop की चुनावी यात्रा में इस समय हम लोग प्रयागराज में हैं। कालांतर में इलाहाबाद कहा जाता था, नई सरकार आई, नाम बदलने की प्रक्रिया शुरू हुई, इलाहाबाद का नाम बदल के हो गया प्रयागराज। और इलाहाबाद दक्षिणी जो विधानसभा सीट है उससे मौजूदा विधायक और UP सरकार में civil aviation, political pension, minority welfare, वक्फ और हज, ये मिनिस्ट्री संभाल रहे Nand Gopal Gupta Nandi जी हमारे साथ फ्रेम में मौजूद हैं। सर, बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
जी
और हालिया परिचय सोशल मीडिया वाला दिया जाए तो प्रचार करते करते चाय बनाने लगते हैं, क्या हुआ था?
वह कुछ नहीं था, हम लोग के <clears throat> सब पुराने साथी संगति हैं। हमने
हम्म।
चाय की दुकानों पर चाय की पत्ती बेची है,
हम्म।
हमने समोसे बनाए, हमने मिठाई बनाई, जलेबी बनाई। तो पुराने साथी मिल जाते हैं, कहते हैं नंदी भाई ये करो, तो हमने कर लिया।
अच्छा, कहा किसी ने?
हाँ, कहा।
मैंने एक न्योता था क्या ये?
न्योता मीन्स जैसे इतने कार्यकर्ता हैं, उत्साही होते हैं, इतने साथ में चल रहे हैं। नंदी भाई चाय हमका लाओ हम बनाते हैं।
हम्म। अच्छा,
चाय की दुकान पे चाय बनाए, चीनी भी डाला, दूध भी डाला, आपने पूछा परफेक्ट बनी कि नहीं बनी।
तो क्या बोले?
आम जनमानस को भी दिया हमने।
बोले क्या?
एकदम परफेक्ट बनी थी, कई सारे लोगों को टेस्ट कराया, खुद भी पिया।
अच्छा। अच्छा, मंत्री जी लोग की चाय को कौन बुरा कहेगा?
नहीं, ऐसा नहीं है।
अच्छा,
पूरा कौन कहेगा मंत्री लोगों की चाय, यहाँ कोई मानते ही नहीं मुझे मंत्री।
अच्छा, कोई मानता नहीं।
यहाँ नंदी भाई, नंदी भैया, किसी के अंकल, किसी के कोई मेरा अंकल, कोई परिवार में भाई की तरह, इस तरह से जो जुड़ाव है।
हम्म। हम्म।
और तो आप मेरे साथ बैठिए गाड़ी पे चलिए, तो आप देखिए एक सब्जी का ठेला लगा रही बूढ़ी माँ, उसको हाथ हिलाएंगे तो वो अपनी तराजू वराजू छोड़ के दोनों हाथ से दौड़ेगी मतलब मिलने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई भाई सब्जी का ठेला लगा रहा है, फुटपाथ पे सब्जी लगा रहा है, कोई पकौड़ी चाय बेच रहा है, चाट बेच रहा है। यहाँ तक कि हम दिन भर एक बड़े घर की बेगारी इसलिए करते थे कि रात को अपने टी-, घर टीवी देखने थे। वो कहता था मेरा जूता पॉलिश करा के ले आओ, तो चौक चले गए, नाच सिनेमा के नीचे जूता पॉलिश करने वाले बहुत बैठते हैं।
हम्म।
अभी मैं गया था चुनाव प्रचार में, मोची आकर से मेरे गले लग गया, जो जूता पॉलिश करने वाला।
हम्म। वाह। हम्म।
पहचाने हो नंदी भाई?
हम्म।
हम कहा हाँ चचा पहचान लिया। हाथ हमने बढ़ाया मिलाने के लिए, कहा नहीं गंदा, हम कहा लाओ मिलाओ, गंदा है तो क्या हुआ, धुल लिया जाए।
हम्म। अच्छा, कैसे आए पॉलिटिक्स में आप नंदी जी? क्या कहानी है आपकी? लोग बड़ा जानना चाहते हैं कि मंत्री लोग जो हैं, हाँ, उनकी कहानी क्या है। पॉलिटिकल जर्नीज बड़ी ज़रूरी भी होती है लोगों की जानना, कैसे आए, क्या आए, कब हुआ, कहाँ से पढ़ाई हुई, ये सब लोगों का बड़ा इंटरेस्ट होता है।
क्या पूछना चाह रहे हैं आप?
राजनीति कैसे शुरू की?
देखिए, राजनीति में आना मेरा कोई सोचा समझा निर्णय नहीं था।
हम्म।
प्रयागराज की धरती पे गुंडागर्दी चरम पर थी। एक परिवार जो बीसों साल पचासों साल से एक घर में रह रहा था, किसी गुंडे ने खरीद लिया
हम्म।
और उसको खाली करा लिया। फिर रोते हुए लोग आए, हम मदद नहीं कर सके।
हम्म।
फिर एक गुंडा टाइप का आदमी चुनाव लड़ गया, वो विधायक हो गया।
हम्म।
फिर एक गुंडे ने उस गुंडे को या उस विधायक की हत्या कर दी।
हम्म।
तो मेरे मन में आया कि जब ऐसे लोग चुनाव जीत सकते हैं, लड़ सकते हैं, तो मैं क्यों नहीं।
हम्म।
और हम बचपन से ही मेरे मन में कभी ये नहीं आया कि बड़ा काम हम नहीं कर सकते।
हम्म।
वीडियो चलाते थे तो भी टारगेट था सौ रुपये रोज़ कमाना है।
हम्म, सौ रुपये में तीन वीडियो का दिखाते थे लोगों को।
हाँ,
हाँ।
सौ रुपये, एक सौ बीस रुपये में तीन पिक्चर दिखाते थे तो लगता था सौ रुपये रोज़ अलग करके रख लें, बचा के सेविंग कर लें।
कैसे टीवी चला, टीवी चलाते थे और उस पर कैसेट लगा लगा के दिखाते थे, क्या था वो हिसाब किताब? मतलब कई लोग उस ज़माने के नहीं होंगे ना दर्शक हमारे, तो हिसाब किताब वो कैसा था, वो सेटअप क्या था?
अगर हमारी जर्नी आप पूछना चाह रहे हैं तो क्या ऐसे मेरे जीवन में इतनी कहानी पूरी रात बताते रहेंगे और दर्शक भी बहुत इंटरेस्ट लेकर के सुनेगा और समझेगा। कल मेरे यहाँ एक भाषण दे रहे थे कि हमने टाटा अंबानी की कहानी सुनी है और देखा यहाँ कि कोई संघर्ष करते करते कैसे यहाँ पहुँचता है। या फिल्मों में दिखाते हैं कि अमिताभ बच्चन या सलमान खान कूदे नीचे पुतला रहता है और नीचे खड़ा मिलता है। मेरे ऊपर R D x bomb blast भी हुआ है, रिमोट बम से हमला हुआ।
हम्म। हाँ, आएंगे उस पर हम लोग। हाँ।
मैं दिन भर एक बड़े घर की बेगारी, हम लोग झोपड़पट्टी में रहते थे, यही मुट्ठीगंज में उमा शंकर ऑयल मिल के सामने कालीबाड़ी के पीछे। दिन भर एक बड़े घर की बेगारी इसलिए करते थे कि वो अपने घर में टीवी देखने दे।
हम्म।
वो कहता था मेरा जूता पॉलिश करा के ले आओ, तो ले आए। चौक चले गए नाथ सिनेमा के पास जूता पॉलिश करने, मोची बहुत बैठते वहाँ से करा ला। वो कहे मेरा कूड़ा फेंक के आओ, तो जैसे आप जानते हैं कि पहले पुराने घरों में हमारे आपके यहाँ भी हुआ होगा कि टूटा तसला नहीं होता, उसी में सारा कूड़ा रखते हैं और फेंकने के लिए नीचे चूता भी रहता है पानी, तो मतलब ले जाके फेंकते हैं।
हम्म।
कहे मेरा कूड़ा फेंक के आओ, तो रख करके सर पे फेंक आते थे, पानी भी गंदा चूता था। एक दिन ऐसी कोई हंसी की सीन आई, ये जो है ज़िंदगी एक सीरियल रहता था, सतीश शाह संपत स्वरूप।
हाँ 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 जी।
तो ये जो है ज़िंदगी एक सीरियल था, मुझे ज़ोर से हंसी आई, हंसी की सीन थी। मकान मालिक के बेटे, वो लोग तो सोफे पे ऐसे बैठते थे, तखत पे बैठते थे, मैं बोरा बिछा के बैठ जाता था देखने के लिए। ब्लैक एंड वाइट टीवी होता था शटर वाला, बड़ा बड़ा एंटीना, और पूरे मोहल्ले में एक आध घर में शायद कलर टीवी हो, नहीं तो दो तीन घर में ब्लैक एंड वाइट टीवी होता था।
हम्म। ट्यून करना पड़ता था उसको चैनल देखने के लिए।
हाँ, झिलमिलाने लगता था।
हाँ।
कलर दिखाने के लिए ऊपर से नीला लाल पीला रंग बिरंगा शीशा लगा लेते थे लोग।
जी।
कलर टीवी खरीदना भी लोगों के बस में नहीं था, या पूरे मोहल्ले में एक दो घर में होता था।
हम्म।
तो मकान मालिक के बेटे को जब मैं हंसी की सीन में ज़ोर से हंसा, उसने मेरा कान उमेटा, दो थप्पड़ मारा, मुझे घर से भगा दिया।
अच्छा।
अब घर से भगा दिया तो ये मेरे लिए प्रॉब्लम थी, मतलब मैं रोया थोड़ी देर घर आके। ऐसे तो मेरे पिताजी पोस्ट ऑफिस में फोर्थ क्लास एम्प्लॉय थे, पैकर से शुरू किए। मैं जब की बात बता रहा हूँ, होश संभाला उस समय पोस्टमैन थे, डाकिया, चिट्ठियाँ बांटते थे। आया, रोया थोड़ी देर, थोड़ी देर रोने के बाद चुप हुआ।
दरवाज़ा बंद था, भाई बाहर निकाल के दरवाज़ा बंद कर दिया। खिड़की से मैं देखने लगा।
अच्छा।
खिड़की से बहुत सारे झोपड़पट्टी के गरीब बच्चे देख रहे थे। मैं भी बचपन से ही मेरा चुलबुला स्वभाव कह लीजिए। और नंदी बैल नंदी बैल तो मुझे चिढ़ाने लगे। नंद गोपाल पापा ने नाम रखा था।
अच्छा, उससे जो दोस्त वगैरह नाम वाम निकालते हैं अपना।
तो हाँ, तो नंद गोपाल पापा ने नाम रखा था।
हाँ।
नंदी बैल नंदी बैल चिढ़ाने लगे क्योंकि मैंने हमेशा गलत बात का विरोध किया, गलत बात पे लड़ाई करी या झगड़ा हुआ।
हम्म।
आप सामने वाला कितना पावरफुल या कितना ताकतवर है, लंबा चौड़ा है, मारेगा कि मार खाएंगे या हम मारेंगे वो मार खाएंगे, इसकी परवाह किए बगैर गलत बात का विरोध कर नंदी बैल नंदी बैल चढ़ाने लगे।
हम्म। दिवाली पे आप पटाखा वटाखा भी घूम घूम के बेचते थे।
हाँ, तो बचपन में जब उसने थप्पड़ मारा और घर से भगा दिया तो थोड़ी देर रोने के बाद चुप हुआ। फिर गया, तमाम बच्चे देख रहे थे खिड़की से, मैं बच्चों को ऐसे ऐसे करके हटा करके ऐसे एड़ी के बल, पैर पंजे के बल खड़े होकर के थोड़ा उचक के देखने लगा।
हटा के, हाँ।
छोटा था, खिड़की ऊंची थी। मकान मालिक के बेटे की नज़र पड़ी, खिड़की बंद कर दिया।
अच्छा,
फिर आया, रोया, काफ़ी देर रोया।
फिर क्या काम किया? कब, किस उम्र की बात है, किस वय, क्या वय थी आपकी उस समय?
मर रही होगी मेरे ख्याल से। Black and white TV shutter वटर वाला कब आया था?
अरे, काफ़ी पहले की बात है। मतलब आपकी उम्र कितनी, अंदाजन एक उम्र आपकी, मतलब चौदह पंद्रह साल, बीस?
रही होगी हाँ, बस चौदह पंद्रह साल, चौदह साल।
हम्म। पढ़ाई कुछ करते थे?
थोड़ी देर, हाँ हाँ हाँ, पढ़ाई वढ़ाई भी किया भैया।
पढ़ाई वढ़ाई? हम्म।
फिर थोड़ी देर रोने के बाद चुप हुआ। जब गया वहाँ से देखने लगा, जैसे ही मकान मालिक की नज़र पड़ी, खिड़की बंद कर दिया।
हाँ, वो तो बताया आपने।
फिर मैं थोड़ी देर रोया। मुझे ऐसा लगता है मैं पूरी रात रोता रहता तो मेरे घर टीवी नहीं आता। मुझे जिस सवार हुई कि इस आदमी ने ब्लैक एंड वाइट टीवी नहीं देखने दिया, अब मुझे कलर टीवी खरीदना है।
हम्म।
और इस आदमी ने टीवी नहीं देखना, लोगों को पिक्चर दिखानी है। ऐसा मैंने मन में जिद आई और पापा से जिद करी सवेरे।
हम्म।
वो बेचारे जीपीएफ से, कोऑपरेटिव से लोन निकाले पैसा, सात हज़ार रुपये मिला। मम्मी, मामा, मौसी यहाँ वहाँ से मांग के दो हज़ार और नौ हज़ार रुपये दे के, आज़ाद कंपनी है सिटी पोस्ट ऑफिस के नीचे, वहाँ एक बुश का टेलीविज़न खरीदे, एक वीसीपी,
हम्म। हम्म।
और एक सौ बीस रुपया मिलता था उस वक्त तीन पिक्चर दिखाने का। लेकिन जुनून था और थप्पड़ मारने वाले का शुक्रिया अदा करता हूँ, धन्यवाद देता हूँ आज कि अगर उसने थप्पड़ ना मारा होता जुनून ना आता, और जुनून ना होता तो शायद आज यहाँ ना होते।
तो सौ रुपये में तीन पिक्चर दिखाना शुरू किया।
हाँ, तो एक सौ बीस रुपये मिलता था, तीन पिक्चर दिखाते थे।
एक सौ बीस की सौ? लोग बताते हैं सौ, एक सौ बीस।
एक सौ बीस, एक सौ बीस, चालीस रुपये एक पिक्चर का।
अच्छा।
लेकिन मन में जुनून था कि सौ रुपये पर डे हमको कमा के अलग रखना है।
हम्म।
तो एक सौ बीस रुपये तीन पिक्चर का मिला।
रात में लोग मेहमान बुलाते थे अपने घरों में, जैसे कथा पूजा में नहीं है, क्लोज क्लोज मेहमानों को बुलाया जाता है, ऐसे बोलते थे आज मेरे यहाँ वीडियो लगा है, पूरी रात पिक्चर देखते थे हम लोग।
हम्म। हम्म।
जिस वीसीपी को जिस चादर में लपेट के या जिस टीवी को चादर में लपेट के बांध के ले जाते थे, वही चादर बिछाए, वही चादर ओढ़ के सो गए।
हम्म।
तो दो पिक्चर लगाने के बाद मान लीजिए कैसेट गंदी है, झिलमिलाने लगे, तो ऐसे चादर खींचता है, ठीक आ नहीं रहा है, सवेरे बीस रुपये काट लेंगे, पिक्चर अच्छी नहीं आ रही, बीस रुपये काट लेंगे।
हम्म।
तो उठ करके हेड हेड साफ करके फिर चालू कर देते थे। तो समझिए एक सौ बीस रुपये में तीस रुपये किराया निकल गया, दस दस रुपये तीन तीन कैसेट का, बीस रुपये पेट्रोल का निकल गया, तो पचास रुपये चले गए, तो बचे तो सत्तर।
हम्म।
तो दिन में भी चलाएंगे, रात में भी चलाएंगे, ऐसा प्लान करके मतलब सौ रुपये रोज़ बचाना है, अलग करना है, ऐसा मन में जुनून आया।
मिनिमम सौ रुपये बचाने का तो।
तो जुनून आया तो फिर ऐसे दिन रात चलाते रहे। रात में सो जाए लोग, चादर खींच के जगाएं, भाई पैसा काट लेंगे। करते करते फिर सौ आया तो लगा नहीं तीन साढ़े तीन सौ पर डे कमाना है ताकि दस हज़ार महीना हो जाए।
वो एक पैसा कमाने वाला जो होता है।
हाँ, मतलब सौ रुपये का जुनून, जब सौ रुपये वाला टारगेट पूरा हुआ तो लगा तीन साढ़े तीन सौ पर डे कमाएं।
हाँ।
तो फिर वीसीआर भी खरीद लिए, वीडियो कैमरा भी ले लिए, वीडियो कैसेट लाइब्रेरी भी खोल लिए, तो तीन साढ़े तीन सौ हो गया।
हम्म।
माने वीडियो कैसेट लाइब्रेरी खोले, किराए पे जो चल हम दस रुपये का किराए पे लेते थे तो भाई दो सौ ढाई सौ रुपये का कैसेट आए खरीद लिए, कभी तीन सौ का कैसेट आए। शहंशाह और ये गंगा जमुना सरस्वती, ये सब पिक्चर उसी समय आई थी, मुझे कुछ मतलब वो याद है, तूफान।
हम्म।
तो वीडियो कैसेट लाइब्रेरी शुरू कर दिए, लाइब्रेरी शुरू कर दिए तो फिर वीडियो कैसेट की रिकॉर्डिंग भी शुरू कर दिए, फिर कैमरे में शादी ब्याह बुक कर दिए। तो मतलब साढ़े तीन सौ वाला टारगेट पूरा हुआ तो लगा एक हज़ार पर डे, तीस हज़ार महीना।
तो कब तक चला ये क्रम और कब तक आए?
एक हज़ार वाला चालू कर दिया, लगा तीन साढ़े तीन हज़ार पर डे। तो फिर क्या हुआ, डिपार्टमेंटल स्टोर के साथ, मतलब इस वीडियो कैसेट लाइब्रेरी के साथ डिपार्टमेंटल स्टोर खोल दिए। <clears throat> डिपार्टमेंटल स्टोर अच्छा चलने लगा तो उसी में पीसीओ भी लगा लिए, फैक्स भी लगा लिए, फोटो स्टेट मशीन भी लगा लिए।
हम्म।
ये अच्छा चलने लगा तो फिर सामने चाट फुल्की टिकिया भी लगा ली, मतलब दुकान के बाहर।
कहाँ पे, किस इलाके में?
यहीं बहादुर मनोकामना पूर्ति शिव मंदिर के सामने मेरा घर है।
अच्छा, यहाँ पे। हम्म।
ये तो नया घर अभी आ गया है, पुराना घर वहाँ है मंदिर के सामने, तो वहीं पर ये भी लगा लिए।
ये तो नया वाला घर आपका। हाँ।
तो इस तरह करते करते बढ़ते गए बढ़ते गए, तीन साढ़े तीन सौ से लेकर के हज़ार रुपये, हज़ार से आए साढ़े तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार से आए दस हज़ार पे।
हम्म।
जुनून रहा, टारगेट पूरा करना है, टारगेट कमाते मतलब कि पैसे का टारगेट दस से बीस हज़ार तक आ गया।
हम्म।
लेकिन मन में आया कि हम जब ये घटना घटी कि एक गुंडे ने घर को ख़रीद लिया और खाली करा लिया, हम उसकी मदद नहीं कर पाए, रोते हुए आए मेरे पास, क्योंकि मेरा ऐसा स्वभाव था तो आदमी सोचता था कि भाई समझौता करा देंगे, ऐसे कर देंगे।
हम्म।
रोते हुए आए, हम उसकी कोई मदद नहीं कर पाए। हम जितना मर्जी रुपया कमा लें, पैसा कमा लें,
थोड़ा हिचकिचाहट रही होगी मन में कि गुंडे को कैसे।
हाँ भाई गुंडे, हम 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 अपना व्यापार कर रहे हैं, आप अपना व्यापार कर, हम क्यों किसी गुंडे के बीच में पड़े हो, हमसे आके लड़े, कोई भी हो इस तरह अवॉइड करता है।
हम्म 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 हम्म। तो कौन था गुंडा, मतलब ना, नामी गुंडा था कि वैसे ही?
नामी नामी गिरामी अतीक अहमद, ये सब यही सब गुंडे रहे और कौन रहा।
अच्छा।
फिर उसके बाद इस मकान को खाली करा लिया। फिर लगा कि हम जितना मर्जी पैसा कमा लें, कोई पता चला भैया दरोगा ले गया, ज़बरदस्ती बैठा ला है, छोड़ नहीं रहा है। अगर कितना पैसा हम कमा लें, दरोगा का ट्रांसफ़र तो नहीं करा सकते, दरोगा का सस्पेंड तो नहीं करा सकते।
हम्म।
जितना मर्जी रुपया कमा ले, एक बेटी की शादी में, दोस्त की बेटी की शादी है तो मदद कर दिए, रिश्तेदार की बेटी की शादी में मदद कर दिए, बाद में वो पैसा मांगने में तू तू मैं मैं हो जाती।
हम्म। हाँ।
मतलब एक बेटी की, दो बेटी की
नहीं नहीं, ये होता है, आप पैसा किसी को दीजिए और मांगने में पहले संकोच लगता है और अगले।
तू तू मैं मैं, हाँ फिर झगड़ा। तो ये सारी चीज़ें मन में आई कि हम नहीं कर सकते, जितना मर्जी पैसा कमा लें।
हाँ।
हम अपना घर का चबूतरा तो बहुत अच्छा बना सकते हैं, अपने घर की सीढ़ी में ग्रेनाइट और मार्बल लगा सकते हैं, लेकिन पूरे मोहल्ले की सड़क और गली नहीं बना सकते, जितना मर्जी रुपया कमा, कोई भी पैसे वाला हो। इसके लिए राजनीति में आना ज़रूरी समझा और एक विधायक की हत्या हो गई थी दौड़ा करके, वहीं मायावती जी आई थी, वहीं हमने पार्टी ज्वाइन कर लिया।
ओ, राजू पाल वाली बात कर रहे हैं, राजू पाल हत्याकांड 2007, पहला चुनाव,
हाँ, राजू पाल विधायक, हाँ, 2007 पहला चुनाव, जीवन का पहला चुनाव, कभी कोई चुनाव नहीं लड़ा।
जीवन का पहला चुनाव। कैसे, किसने करवाई थी मायावती से मुलाकात आपकी?
हम ऐसे ही, मतलब जब ऐसे पता चला कि ऐसे ऐसे है, तो हमने खोजा कि कैसे हो सकता है, तो इंद्रजीत सरोज थे यहाँ के बड़े नेता माने जाते थे बसपा के, तो ये कहे कि बड़े नेता हैं, ये ज्वाइन करा सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी।
मैं गया, मिला, तो मुझसे बोले कि क्यों ज्वाइन करोगे? मैंने कहा चुनाव लड़ूंगा। बोले कहाँ से लड़ोगे? मैं कहा इलाहाबाद दक्षिण से।
साउथ बोल दिया।
इलाहाबाद दक्षिण, उस समय तो इलाहाबाद ही नाम था, मैं इलाहाबाद दक्षिण।
हम्म। तो मैंने विधानसभा का नाम तो इलाहाबाद दक्षिणी ही अभी भी है।
हम्म। तो बोले सही में लड़ोगे? मैंने कहा हाँ सही में लड़ेंगे। बोले क्या साधन क्या है आपके पास?
हम्म।
मैं कहा साधन मतलब? क्या ट्रांसपोर्ट। तो मैंने कहा मेरे पास गाड़ी है, सफारी है।
हम्म।
हमको सीमेंट का भी, हमने सीमेंट की भी एजेंसी ली, जैसे कह रहे हैं तीन साढ़े तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार से दस हज़ार, तो इससे व्यापार भी बढ़ाते गए, काम करते गए, व्यापार बढ़ाते गए।
ठीक है।
तो सीमेंट की एजेंसी थी, मुझे सीमेंट ज़्यादा बेचने का बेस्ट प्राइस मिला था इंडिका कार गाड़ी इनाम में।
अच्छा।
तो उसका गाड़ी का नंबर जैसे नहीं ऐसे ही जनरल 201 आ गया।
हम्म।
तो फिर मैंने क्वालिस खरीदी 301, फिर मैंने सफारी खरीदी 401, फिर स्कॉर्पियो खरीदी 501।
अभी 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 वाली लेटेस्ट वाली का क्या नंबर है?
सबका पाँच सौ एक है,
कौन सी है?
सभी गाड़ी का पाँच सौ एक है। बी एम डब्ल्यू है तीन, उसमें पाँच सौ एक है।
अब सबका पाँच सौ एक। अच्छा, इलाहाबाद में अगर पाँच सौ एक दिखा आखिर में तो नंदी जी की गाड़ी है।
<laughs> हाँ, लेकिन अब बहुत सारे समर्थक सहयोगी लेकर के चलने लगे हैं।
हम्म।
बाकी मेरा पाँच सौ एक मतलब मुझे लगा कि पाँच सौ एक पे रुक जाना चाहिए, कहाँ छः सौ एक, सात सौ एक, आठ सौ एक ले जाएंगे, तो पाँच सौ एक मतलब एक वैसा था तो फिर ले आया।
हाँ, फिर लंबी गिनती गिनेगी। ठीक है, तो आपसे इंद्रजीत सरोज ने पूछा कि क्या सा...
फिर हाँ बोले क्या है, मैंने कहा ये, ये गाड़ी है ऐसे ऐसे, तो बोले अच्छा।
हम्म।
फिर बोले बहन जी कल आ रही हैं, इससे अच्छा मौका नहीं हुआ ज्वाइन करने का, कर लो।
हम्म।
अच्छा, तो बोले होर्डिंग बनवाओ। तो होर्डिंग होर्डिंग इस समय चलन नहीं था प्रयागराज में या इलाहाबाद में, लखनऊ में बनता था, कानपुर में बनता था, इलाहाबाद में मश-, मशीनें नहीं थी। क्योंकि हम लोग व्यापार और ट्रेड से जुड़े थे। कोल्ड ड्रिंक की भी एजेंसी, आइसक्रीम की भी एजेंसी, कैडबरी चॉकलेट की भी एजेंसी थी। तो कानपुर से मंगवा के बढ़िया होर्डिंग लगवा दी। इतनी बड़ी होर्डिंग शायद हमने ही शुरुआत करी, नहीं तो इतनी बड़ी बड़ी होर्डिंग तो कभी लगती नहीं थी। बड़ी बड़ी कंपनी टाटा, बिरला, अंबानी या इस प्रिज्म सीमेंट इसकी लगती थी, बड़ी बड़ी पॉलिटिकल नहीं लगती। फिर हमने शुरुआत करी, लगाई। फिर ये हुआ कि बहन जी आई हैं, इनके लिए नया चप्पल मंगवाइए, बहन जी आई हैं नया तौलिया, ये मतलब ये पूरा वो किट होता है, वो सब सारा कुछ मंगाना, बिसलेरी की बॉटल, ये वो। अभी तो बिसलेरी की बॉटल कॉमन हो गई, उस समय कॉमन नहीं थी। तो ये सब मतलब ऐसे ही ज्वाइन कर लिया, ज्वाइन कर लिया। बहन जी नीचे उतरी। उस समय क्या था कि इतना आतंक था कि विधायकों को पीटते थे डंडे से, कोई झंडा लगा के दूसरी पार्टी का आदमी जाता नहीं था उस रोड से, शहर पश्चिमी में।
हम्म। अच्छा। हम्म।
इतने आतंक के बीच में मैंने ज्वाइन किया। बहन जी ने पूछा, उस समय पार्टी छोड़ छोड़ के भाग रहे थे लोग।
हम्म।
बहन जी ने पूछा क्यों ज्वाइन किया? मैं कहा बहन जी चुनाव लड़ूंगा।
हम्म।
तो बोली कहाँ से लड़ोगे? मैं कहा जब वो सभा ख़त्म हो जाती ना तो एक स्विस कॉटेज बना होता उसी कॉटेज में बुलाया, उस लड़के को बुलाओ।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो लड़के को बुलाया, मैं गया तो बोले कहाँ से लड़ोगे?
हम्म।
तो मैंने कहा बहन जी इलाहाबाद दक्षिण से।
हम्म।
तो बोले क्यों इंद्रजीत, कौन लड़ता वहाँ से?
हम्म।
तो इंद्रजीत सरोज बताया बहन जी वो केशरीनाथ त्रिपाठी जी लड़ते हैं, रीता बहुगुणा जोशी जी लड़ती हैं।
केशरीनाथ त्रिपाठी जी वरिष्ठ नेता हैं जो राज्यपाल भी रहे वहाँ के।
हाँ आज लेकिन आज बाबूजी का बड़कपन, आज मुझे उन्होंने भरी सभा में आशीर्वाद दिया दोनों हाथ उठा करके, और इतनी ज़बरदस्त स्पीच दी, इतना मतलब स्नेह और प्यार दिया कि नंदी जी हमारे उत्तराधिकारी हैं।
हम्म। हम्म।
मैं जिस विधानसभा में था उस विधानसभा पे चुनाव जीते।
रीता बहुगुणा जोशी को और केशरीनाथ त्रिपाठी को उन्होंने आप आपने उस चुनाव में कितने चौबीस हज़ार वोट से हराया था?
और कोई सत्रह हज़ार से, कोई बीस कोई बीस हज़ार। हमने हराया नहीं था, पब्लिक ने मुझे जिताया था।
अच्छा, चलिए ये वाला भी मान लेते हैं,
मैं, मेरा कहीं भी आप एक भाषा, पब्लिक ने मुझे जिताया, आम जनमानस ने मुझे जिताया।
ठीक है।
तो शहर दक्षिणी विधानसभा, हो सकता है किसी के लिए विधानसभा सीट हो, मेरे लिए इस शहर दक्षिणी का एक एक घर मेरा परिवार।
हम्म। तो आपने जब जी ज, जब हाँ
खैर बात हो रही थी कि हाँ तो टिकट पे जब उन्होंने कहा कि कौन लड़ता वहाँ से, बहन जी इंद्रजीत, कौन इंद्रजीत, कौन लड़ता वहाँ से, तो बोले बहन जी वो केशरीनाथ त्रिपाठी, रीता बहुगुणा जोशी।
मायावती से टिकट की बात हो रही थी।
तो बहन जी ने कहा कि जीत पाओगे?
हम्म।
मैं खड़े खड़े मैं कहा जी बहन जी जीतने के लिए लड़ूंगा।
हम्म।
कहने नहीं केशरीनाथ जी बहुत पैसे खर्च करते हैं।
हम्म।
मैंने कहा बहन जी वो दस लाख करते हैं, मैं ग्यारह करूँगा।
हम्म।
केशरीनाथ नहीं, बहन जी ने कहा नहीं केशरीनाथ जी के पास बहुत आदमी है। कहा बहन जी हमारे पास बहुत आदमी है।
हम्म।
जैसे ऐसे ही नहीं बचपना था, तीस इकतीस साल की उम्र में क्या करेगा आदमी।
हम्म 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 हम्म।
तो मैंने कहा बहन जी हमारे पास बहुत आदमी है, हाँ दस लाख कर देंगे, ग्यारह लाख करेंगे।
हम्म। हम्म।
फिर वो इंद्रजीत सरोज ने मुझे इशारा किया कि आप जाएं, मैं चला गया। इंद्रजीत सरोज कह रही थी कि कह बता रहे थे कि बहन जी पहले कहाँ पकड़ लाए ये जोकर, ये चुनाव लड़ेगा।
हम्म। हम्म।
मेरे जाने के बाद मैं जीन्स पैंट टी शर्ट, मतलब उनका जो अपना आकलन होगा, उन्होंने कहा कहाँ पकड़ लाए जोकर, ये चुनाव लड़ेगा।
हाँ हाँ उन्होंने टिप्पणी की होगी। हम्म।
तो बस मेरे मन में जुनून, मैंने कहा ना थप्पड़ मारा कान में मीठा दिल से लगाया, ये बात दिल से लगी।
हम्म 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 हम्म।
खैर मैं चुनाव लड़ने के लिए तैयार हुआ,
हम्म।
चुनाव लड़ा। और चुनाव लड़ने के लिए जब मैं पब्लिक में आया,
हम्म।
बाबूजी चुनाव लड़ना है, तो बोले सभासद का?
हम्म।
हमने कहा नहीं बाबूजी एमएलए का।
हम्म।
तो कुछ लोग तो मिठाई पानी पिला दिए और जब निकल के गए दिन नंदिया देखो पगला गया, कह रहा चुनाव लड़ेंगे,
हम्म।
केशरीनाथ त्रिपाठी जी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे, रीता बहुगुणा जोशी जी के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे। तो जब लोगों ने हंसी उड़ाई तो मैंने दिल से लगाई, ये बात भी दिल से लगी।
हम्म।
कुछ ने कहा कि फांसी लगा लेगा, बैंक का कर्जा है, कुछ ने कहा पुल से कूद जाएगा, पगला गया है।
तो कर्ज वर्ज था आपके ऊपर बैंक का?
बैंक का कर्ज किसके ऊपर नहीं है।
और आप, आप इस पूरे जर्नी में सात तक का पहला टिकट मिलने की जर्नी में कोई ऐसा सहयोगी आपके साथ रहा हो, कोई मित्र आपके साथ रहा हो जो लगातार आपके साथ बना हो, फाइनेंशियली या इमोशनली या स्पिरिचुअली किसी ने आपकी हेल्प की हो?
बहुत सारे लोग हैं और आज भी जुड़े हैं। मेरा एक हमेशा टारगेट रहा और आज भी मेरी पूर्णतः कोशिश रहती है, नया जुड़े न जुड़े पुराना एक भी छूटे ना।
अच्छा।
ठीक है, तो आपके आपने चुनाव प्रचार शुरू किया, लोगों ने ट्रोल किया।
हाँ, तो लोगों ने लोगों ने हंसी उड़ाई, मजाक उड़ाया, पगला गया है, फांसी लगा लेगा, तो ये भी बात मैंने दिल से लगाई। और मेरे मन में जैसे मैंने कहा कि ना बड़ा काम हम नहीं कर सकते, ऐसा कभी मन में आया नहीं कि कोई बड़ा काम हम कर सकते हैं। इंसान है, आपके पास दो हाथ पैर, मेरे पास दो हाथ पैर, आपके पास दो आँख, मेरे पास दो आँख, हम क्यों नहीं कर सकते।
हम्म।
इसी जिद में मैंने वोटर लिस्ट निकाली और वोटर लिस्ट निकाल कर एक एक घर खटखटाना शुरू किया।
हम्म। हम्म।
तो क्रमांक भाग संख्या एक, क्रमांक एक से लेके दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात घर तक गए।
हम्म।
दो दिन व्यापार किए, फिर आठ से लेकर के पंद्रह, सोलह, सत्रह तक एक एक घर खटखटा डाला।
हम्म।
नहीं देखा सपा का है, नहीं देखा बसपा का, नहीं देखा भाजपा का, नहीं देखा कांग्रेस का।
बस प्रचार किया।
बस हाँ, जो बड़ा बुजुर्ग मिला पैर छुए, जो बड़ा भाई मिला गले लगे, जो छोटा भाई मिला कंधे पे हाथ रखे और घूमे।
हम्म।
और मैं आपको बताऊं कि चुनाव आते आते, चाहे उर्स रहा हो, चाहे गुरुद्वारे में प्रोग्राम रहा हो, चाहे देवी जागरण रहा हो, चुनाव आते आते ये हो गया नेता मैंने नंदी।
हम्म।
आज मैंने नंदी को देखा, आज मैंने नंदी को छुआ, आज नंदी के पास बैठे, फोटो ऑटोग्राफ तक की मैंने स्थिति आ गई।
हम्म। हम्म।
और भगवान की कृपा है, उस समय चौंतीस हज़ार आठ सौ बयालीस से आठ सौ छियालीस मत मिले।
हम्म।
पब्लिक ने उत्साह दिया, प्यार दिया, आशीर्वाद दिया और मैं चुनाव जीता।
अच्छा, हमारे एक सहकर्मी हैं, वो यहीं प्रयागराज के रहने वाले हैं। उनके स्कूल में एक बार आप गए थे, जब पहला चुनाव जीते, उनके स्कूल में आप गए और वो बताते हैं किस्सा हमसे कि यार हमारे स्कूल में आए थे, हम तो बहुत छोटे थे, हम कक्षा पाँच छः में थे, और नंदी जी आए, उसमें मंत्री वंत्री बन गए थे, पहले कैबिनेट मिनिस्टर की पोस्ट भी मिल गई थी आपको, और बताए कि देखो हम जब हम छोटे थे तो सब हमको सब हम सबको सौ रुपये में पिक्चर दिखाते थे, हाँ, और अब देखो हम मंत्री बन गए हैं, अब पूरे हम राज्य को पिक्चर दिखा रहे हैं और तो पैसा भी कमवा के दे रहे हैं।
हम्म।
क्या एंटरटेन मनोरंजन कर क्या था विभाग, क्या मिला था आपको?
संस्थागत वित्त, संस्थागत वित्त।
हाँ, संस्थागत वित्त। अच्छा, आपको अच्छा खासा विभाग भी मिल गया। एक चीज़ बताइए, बसपा इसकी पार्टी की आप पॉलिटिक्स कर रहे थे, उस पार्टी से निकले या उस पार्टी में मौजूद कई सारे नेताओं ने कई मौकों पर यह आरोप लगाया कि पार्टी पैसा लेकर टिकट दे रही है, मायावती पैसा लेकर टिकट देती हैं, ये आरोप लगता रहा है। मंत्री जी मंत्री बन गए तो और बहुत बड़ा काम है और पैसा देना पड़ता है, ये भी आरोप कई सारे लोग लगाते हैं।
आपकी क्या कहानी है? टिकट मिलने का तो आपने बता दिया, मंत्रालय मिलने का, क्योंकि लोग ये कहते हैं इलाहाबाद में कि नंदी जी को मंत्री बनना था, ये एक जिद पाले बैठे थे चुनाव जीतने के बाद।
नहीं नहीं, देखिए मेरी बात, हमारी, हमने बताया आपको, कान में मीठा थप्पड़ मारा, टीवी देख, मतलब ब्लैक एंड वाइट टीवी देखने नहीं दिया, और जुनून आया, ये काम किया।
हाँ। हाँ। हाँ।
चुनाव में लोगों ने हंसी उड़ाई, जुनून आया, घर घर खटखटा के नेता माने नंदी हो गया, चुनाव जीत गए।
हम्म। हम्म।
चुनाव जीतने के बाद इंद्रजीत सरोज क्योंकि बड़े नेता थे, जहाँ पर सपा का कार्यालय है वहाँ बसपा के मंत्री नसीमुद्दीन सिद्दीकी रहते थे पहले।
हम्म। हम्म। जी।
वहाँ लिस्ट बन रही थी कि धर्म सिंह सैनी मंत्री बन रहे हैं, ये मंत्री बन रहे हैं, ये मंत्री बन रहे हैं, ये मंत्री बन रहे हैं, बहन जी बहुत अच्छी हैं, देखिए उस कार्यकर्ता को मंत्री बना दिया, उस कार्यकर्ता को मंत्री बना दिया।
हम्म।
मेरा तो वही पागलपन, जुनून, बचपना।
हम्म।
मैं गया और इंद्रजीत सरोज के ऐसे पैर छुआ, हम कहा सर हमको भी मंत्री बनवा दीजिए, चाहे जो पैसा लगेगा देंगे।
अच्छा, आपने कहा ये?
हाँ,
अच्छा।
ऐसा चलन था, ऐसा सुना था, तो मैंने ऐसे कह दिया। मैंने कहा सर हमको भी मंत्री बनवा दीजिए, जो लगेगा देंगे। हत्ते से उखड़ गए।
अच्छा।
क्या देखो नंदिया पगला गया, अबे अबे बैठो, ऐसे मंत्री बन जाओगे। हम लोग बहन जी की चप्पल उठा उठा के रखे हैं, साइकिल से राजनीति शुरू की है तब मंत्री बने हैं, ऐसे मंत्री बन जाओगे।
हम्म।
पाँच सात विधायक थे यहाँ पर, राजबली जैसल मेजा के, जापाल।
हम्म। हम्म।
देखो इनका आदमी मर गया, उसकी हत्या हो गई, वो बेचारी नहीं कर रही मंत्री बनेंगे। ये तीन बार के विधायक राजबली जैसल ही नहीं कर रहे, बड़े बड़े बहे जाए गढ़ई में था है नहीं।
हम्म।
जो अपनी भाषा होती गांव की, कौशाम्बी की एक अलग ही भाषा है।
हम्म। हम्म।
तो उस भाषा में उन्होंने मेरा मजाक उड़ाया, हंसी उड़ाई, और जैसे नहीं ताना मारता है आदमी कसता है, ये बात भी दिल से लगी।
हम्म। हम्म।
हमने कहा अब तो मंत्री बनना है, कुछ भी हो जाए।
हम्म।
तो जब सरकार बनी,
हम्म।
जो टिकैत के बेटे को हराया वो मिनिस्टर हो गया, योगी राज।
हम्म। हम्म।
जो हरिशंकर तिवारी को हराया वो मिनिस्टर हो गया, मैं नहीं हुआ।
हम्म। हम्म।
मैंने हरिशंकर तिवारी और टिकैत के बेटे को जो जो लोग हराए वो मिनिस्टर हो गए, राज्य मंत्री।
हम्म।
मैं मिनिस्टर नहीं हुआ क्योंकि
जायंट किलर जिसको कहते हैं पॉलिटिक्स में, जायंट किलर कहते हैं बड़े नेताओं को हराने वाले लोग।
हैं हाँ अच्छा,
हम्म।
तो उन लोगों ने जो बड़े बड़े नेताओं को हराया, मिनिस्टर हो गए। भाई मैं तो बड़े नेता को कोई हराया नहीं, पब्लिक ने मुझे जिताया। खैर मैं मिनिस्टर नहीं बना 2007 में जब सरकार बनी।
हम्म।
फिर सरकार बनने के बाद मेरे मन में आया कि यार ये मजाक उड़ाया गया, मुझे मंत्री बनना है।
हम्म।
अंटू मिश्रा जी चुनाव हार गए थे और वो मिनिस्टर हो गए
हम्म। हम्म।
कानपुर से।
हम्म।
तो मुझे लगा यार इसको मंत्री बनाया कौन, तो फिर पता चला ये सतीश चंद्र मिश्रा के रिश्तेदार है इसलिए मंत्री बन गए।
हम्म। हम्म।
तो जिद और जुनून था कि मंत्री बनना है, तो उसके लिए काम करना। फिर ये हुआ कि समाज के नेता को प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व दिया जाता है। यहाँ व्यापारियों ने मेरा बड़ा समर्थन किया, सहयोग किया। हमने भाषण किया कि देखिए ये जो दो तीन लोग चुनाव लड़ रहे हैं, तीन लोग चुनाव लड़ रहे थे मुख्य रूप से सपा, बसपा और भाजपा। हमने कहा इसमें से कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसको उनकी पत्नी और उनके बच्चे वोट दें, खुद अपना वोट भी नहीं दे पाएंगे अपने आप को।
हम्म।
और आपसे हाथ मिलाने के बाद तीन चक्कर साबुन से हाथ धोते हैं कि इन्फेक्शन ना हो जाए। मैं आपका बेटा हूँ, आपका भाई हूँ, आपके परिवार का सदस्य हूँ। तो लोगों ने बड़ा इमोशनली लिया और मुझे चुनाव जिताया।
हम्म।
व्यापारी वर्ग मेरे बहुत मेरे साथ रहा, मेरे साथ कंधे से कंधा मिला करके चलता रहा। तो 2008 में, 2007 में मैं मंत्री नहीं बना जब सरकार बनी, क्योंकि सपा की बसपा की सरकार बनी थी और सतीश चंद्र मिश्रा जी बहन जी के जस्ट पीछे वही दिखते थे। जब सरकार बनी तो जस्ट बहन जी के पीछे वो दिखते थे।
जी जी।
रामवीर उपाध्याय मंत्री, उनकी पत्नी सांसद, ब्रजेश पाठक मंत्री, उनकी पत्नी राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त, माने ऐसे नकुल दुबे साथ साथ विभाग, इस तरह से था। तो थोड़ा सा और जो इनका कैडर था बसपा का, वो बड़ा रुष्ट था, चाहे वो स्वामी प्रसाद मौर्य रहे हो, चाहे नसीमुद्दीन सिद्दीकी, चाहे बाबू कृष्ण कुशवाहा, ये लोग रुष्ट थे।
हम्म।
इन लोगों को लगता था कि कैसे इनका कद घटे। तो फर्रुखाबाद में चुनाव हो रहा था।
हम्म।
फर्रुखाबाद के चुनाव में अंटू मिश्रा को चुनाव के जैसे क्योंकि मंत्री बन गए थे तो छः महीने के अंदर या तो चुन के आए एमएलसी बने या तो चुनाव जीत के आए।
या या तो चुनाव जीत के आए।
तो चुनाव हो रहा था फर्रुखाबाद में। फर्रुखाबाद में उन्होंने चुनाव में अंटू मिश्रा को टिकट दे दिया। अंटू मिश्रा से वहाँ पर बहुत लोग नाराज़ थे,
अच्छा।
बहुत व्यापारी वर्ग पूरा ही नाराज़ था।
अच्छा।
तो जब व्यापारी वर्ग नाराज़ था तो ये हुआ कि कौन व्यापारियों को जोड़ सकता है, तो उसी में मेरी खोज हो गई कि भाई नंदी ने इलाहाबाद में व्यापारियों को जोड़ा, व्यापारियों के वोट से जीता, तो नंदी की ड्यूटी वहाँ लगाई जाए।
हम्म। अच्छा। हम्म।
मेरी ड्यूटी वहाँ पर लगी और मैंने एक एक घर खटखटाया, जैसे यहाँ वैसे वहाँ।
हम्म। जैसे अपना किया था वैसे उनका किया।
हाँ, तीन महीने पहले वहाँ चला गया और समझिए कि एक बहुत बड़ा सा धर्मशाला था, दसियों कमरे थे, मेरे साथ बहुत दोस्त यार जान पहचान जो मेरे चुनाव में लगे थे वो सब भी गए मेरे साथ। कैलेंडर बांटने से लेकर के रोड शो तक, गुड़गांवा देवी मंदिर है वहाँ पर, मंदिर पे मत्था टेक के वहाँ से रोड शो किया।
तो ऐसे ही करा तो आप समझिए जो नेता पहुंचा बताया नंदी जी आए थे, जो नेता पहुंचा बताया नंदी जी आए थे। बारिश होने लगी वोटिंग के दिन, वोटिंग के दिन बारिश होने लगी। उस बारिश में जैसे होता है ना कि समाजवादी पार्टी के मुस्लिम वोटर बहुत लाइन लगा के वोट देते हैं, इस तरह से रहा। तो ये हुआ कि मुस्लिम वोटर लाइन लगा के दे रहे हैं, सपा का वोट बहुत पड़ रहा है, बसपा का पड़ ही नहीं रहा है। क्योंकि मैं व्यापार से जुड़ा हूँ तो मैंने तुरंत व्यापार मंडल से कहा भाई कि छाता वाला कोई बताओ, छाते की दुकान। बोले कितना चाहिए? हमने कहा तीन हज़ार से। कहे तीन हज़ार छाता पूरे फर्रुखाबाद में नहीं मिलेगा और दुकानें आज बंद है, कहाँ मिलेगा? अरे बंद है तो यार दुकानदार से बात कराओ। दुकानदार से बात करा, कितना का है? कहाँ भैया तीन हज़ार, मेरे पास हमका कितना है? कहे दो सौ है। हम कहा चलो दो सौ दो। उससे पूछा और कौन तुम्हारा डीलर है? तो बताया ये डीलर है वो डीलर। तो हमने तीन हज़ार हमें छाता चाहिए था, दो हज़ार बाईस सौ छाता मिल गया।
हम्म।
हमने हर बूथ पे दस, दस और पाँच कहीं सात जैसा जो बूथ था जहाँ पर हमारे वोट ज़्यादा थे, हर बूथ पे छाता बंटवा दिए और पानी में भी वोट डलवाए।
हम्म।
और जब रिजल्ट आया तो बीस हज़ार वोट से वो जीते और बुला के बहन जी ने हमारी पीठ थपथपाई और मुझे सीधा कैबिनेट मंत्री बना दिया।
ठीक है। ओवैसी अच्छा। अब यहाँ पे हाँ।
मीन्स मैं ये कह रहा हूँ कि मुझे जनमानस की कृपा,
हम्म।
जनमानस का सहयोग
हम्म।
से मैं विधायक बना और जनमानस के सहयोग से ही मैं मंत्री बना। मैंने कृपा पात्र होकर नहीं, बड़े नेताओं को हराने का तमका मिलता तो पहली बार में मैं भी मिनिस्टर हो जाता।
हम्म।
ये मेरी मेहनत का मिला, मेरे जुनून का मिला, मेरे जुनून पर जो मैंने मेहनत करी उसका मिला कि मुझे सीधा कैबिनेट मंत्री बनाया गया, institutional finance, stamp and court fee.
अच्छा। अच्छा मंत्री जी यहाँ पे ना आ, आप दो तीन बार बताएं कि बात दिल पे ले लेते हैं, तो मुझे बार बार लग रहा है कठिन वाले सवाल पूछूं कि नहीं आपसे, दिल पे न ले लें आप, हैं? तो सुन लीजिए एक छोटा सा मेरा सवाल भी
और सुन लीजिए थोड़ा सा, मेरा थोड़ा सुन लीजिए।
आपका, थोड़ा सा आप जब बोल लीजिए फिर सवाल आएगा मेरा।
हाँ, अब हम जब ये इनसे कहे कि भाई मंत्री कैसे बनेंगे तो उन्होंने मेरा मजाक उड़ाया।
हम्म हम्म।
फिर शपथ हो गई, वो बत्ती लाल बत्ती की गाड़ी मिली, गाड़ी से चले गए। ओ सी आर बिल्डिंग है लखनऊ में, वहीं रह रहे थे वो।
ठीक है।
मैंने कहा, मैं गया तो मैंने कहा सर बहन जी कहाँ रहेंगी? तो बोली कालिदास मार्ग पे।
हम्म।
मैंने कहा नसीमुद्दीन सिद्दीकी? बोले कालिदास मार्ग। मैंने कहा बाबू सिंह कुशवाहा? बोले कालिदास मार्ग। मैंने कहा स्वामी प्रसाद मौर्य? बोले कालिदास मार्ग। मैंने कहा आप? बोले कालिदास मार्ग। तो मैंने कहा इसका मतलब सारे मंत्री कालिदास मार्ग पर रहते हैं?
हम्म।
कहा हाँ, जो मुख्यमंत्री के इर्द गिर्द रहते हैं वो कालिदास मार्ग पर रहते हैं।
हम्म।
मैं मंत्री बनने के बाद एक साल एक कमरे के मकान में किराए पर रहा।
हम्म।
मेरी जिद थी कालिदास मार्ग पे ही मकान लेना।
अच्छा।
इस समय जो श्रीकांत शर्मा जहाँ रह रहे हैं, वो मकान एकदम बंद पड़ा था, भुता या पता नहीं क्या क्या उसमें ऐसा मान्यताएं थी कि नहीं वो ख़राब है ऐसा।
जी। हम्म।
मुलायम सिंह का पीठ और हमारा पीठ, उनका विक्रमादित्य मार्ग और ये पाँच एक कालिदास मार्ग एक ही था।
हम्म। हाँ हाँ हाँ।
उस मकान को हमने ले करके बनवाया अच्छे से, जो भी मतलब वास्तु के हिसाब से पूजा पाठ करा के वहाँ रहा। मतलब ये ये भी मान लीजिए एक जिद।
वो भी जिद थी। अच्छा, मिर्ज़ापुर जिला है बगल का, आ, आप संस्थागत वित्त संभालने लगे, आपको चुनाव जिताने का, छाता बंटवा कर वोट डलवाने का, उस पूरे मैनेजमेंट का इनाम मिला। लेकिन लोग कहते हैं एक और इनाम मिला आपको, मिर्ज़ापुर का पिंक स्टोन बड़ा फेमस है और कहा जाता है, मैं खुद बनारस का रहने वाला हूँ और इस क्षेत्र में कई बार घूमा, जानता, मिलता रहा हूँ।
हम्म।
लोग बोलते हैं कि नंदी जी को मैडम जी इतना खुश हो गई कि नंदी जी को, नंदी जी के लोगों को बोला कि पिंक स्टोन का काम तुम संभालो, और पिंक स्टोन का काम इतना संभाला गया कि लखनऊ में जो पिंक स्टोन लगे मायावती के कार्यकाल में, वो सब नंदी जी ने भिजवाए।
जितने लोगों ने भिजवाया था उसमें ज़्यादातर लोग जेल में हैं, समझ रहे हैं। नंद गोपाल गुप्ता नंदी
आपको और आपके लोगों को पिंक स्टोन का काम मिला था कि नहीं मायावती कार्यकाल में?
नहीं मिला था। नहीं देखिए, हमारा पिंक स्टोन अभी भी है, मेरा नंदी स्टोन अहरौरा पे प्लांट है हमारा।
अरोरा।
हाँ, लेकिन हम स्लाइस बनाते हैं पत्थर की, पत्थर की स्लाइस बना करके उसको ऑर्नामेंटल करके बेच देते हैं। खरीदने वाले बहुत सारे बायर होते हैं, आते हैं, ले जाते हैं जिसको ले जाना होता
कब शुरू हुआ था वो नंदी स्टोन?
है। नंदी स्टोन शुरू हुआ होगा मेरे ख्याल से 2009 में या 8 में।
मंत्री थे उस समय, मतलब विधायक, पहली बार विधायक चुन गए।
हाँ मन, हाँ हाँ मंत्री थे, हाँ मंत्री थे।
हम्म। तो आपके आप क्या मंत्री होने की थोड़ी सी आपको सहूलियत मिली?
ना ना मंत्री होने की नहीं, मेरी आ, मेरी सतरिया में मेरा प्लांट है, उत्तराखंड में मेरा प्लांट है नंदी इस्पात।
हम्म। तो ये सब क्या मंत्री चुने जाने, विधायक बनने के बाद शुरू हुआ?
मंत्री चुनने के बाद नहीं, मैं जब विधायक बनने के लिए या राजनीति में आया था, मेरे पास नंदीराम इंडस्ट्रीज इंडिया लिमिटेड था।
हम्म। हम्म।
नंदी ब्रांड दाल चावल आटा स्टील पत्थर, ये सब हमारा काम पहले से था। मंत्री बनने स्टोन लगाए, उस स्टोन का उस समय लगाया हमने।
तो स्टोन्स स्टोन्स वगैरह के पर
हमारा ऐड देखिएगा आप, नंदी ज़रूरत घर घर की, तिनके तिनके चुन चुन कर बनाया घरौंदा, सजाया संवारा नंदी से, नंदी ज़रूरत घर घर की, नंदी चाहत हम सब की, Nandi group of industry, Nandi नाम विश्वास का।
हम्म। हम्म।
तो उसमें तिनके तिनके चुन चुन कर बनाया घरौंदा में ईंट है हमारी, घरौंदा बनाते वक्त सरिया है हमारा, सजाया संवारा नंदी से, वो ऑर्नामेंटल पत्थर से सजा रहे घर।
हम्म। जी। हम्म।
नंदी ज़रूरत घर घर की, इसमें दाल चावल आटा, दाल चावल रोटी खाते हुए दिखाया।
जी।
तो नंदी ग्रुप ऑफ इंडस्ट्री है, नंदी मैंने बताया ना कि जुनून से काम करते करते यहाँ तक पहुँचे।
अच्छा, मंत्री हैं, मतलब मेरा सवाल तो लेकिन अजीब सा भेजा है, लेकिन फिर भी पूछना बनता है। हवाई जहाज से सफ़र करते हैं?
बिल्कुल करते हैं।
अपना वाला शुरू काहे नहीं किया? नंदी एयरलाइंस के नाम से आप शुरू करना चाहते थे, सिंगापुर तक की यात्रा शायद शुरू करनी थी, कहाँ गाड़ी अटक गई?
हाँ, नंदी एयरलाइंस हम नंदी एयरलाइंस हम शुरू कर देते। नहीं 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 नहीं, हाँ बता रहे हैं।
क्या था कहानी?
हमने नंदी एयरलाइंस का प्लान किया, नंदी एयरलाइंस शुरू भी हो जाता। हमने एक जहाज़ मंगाया, जहाज़ ट्रायल लिया, दिल्ली में रखा था, ट्रायल लिया। आपको मालूम होगा उत्तम बहुत सहारा में उत्तम उत्तम हमारा पूरा कंसल्टेंसी देख रहा था।
जी। हम्म।
उसने जहाज़ मंगाया, जहाज़ का हमने ट्रायल लिया। और मेरा टारगेट था कि हम हर ज़िले को, जो मंडल मुख्यालय है, ये इस मंडल मुख्यालय को प्रदेश की राजधानी से जोड़ दें।
अच्छा।
ये पहले मतलब हम आप समझिए कि ये उड़ान, ये सारी स्कीमें आज आई है, मेरी सोच उस समय थी। हमने कहा नंदी एयरलाइंस हम शुरू करेंगे और चार या छः जहाज़ लेकर के शुरू करेंगे।
हम्म।
तो नंदी एयरलाइंस हमने शुरू करने का प्लान किया, फिर मेरे ऊपर आर डी एक्स रिमोट बम से हमला हो गया, ये वो, और हम हम मिनिस्टर हो गए, तो फिर मैंने वो प्लान ड्रॉप कर दिया।
तो वो ड्रॉप ही रहेगा कि शुरू करेंगे?
नहीं, ड्रॉप है, ड्रॉप ही रहेगा। अभी एविएशन के मिनिस्टर हो गए, अभी अभी टेढ़े मेढ़े सवाल बताओ, पत्थर कहाँ से ले आए आप? तो एविएशन मिनिस्टर, जहाज एयरलाइंस कहे भैया एविएशन मिनिस्टर हो गए तो जहाज उड़ाने लगे।
अच्छा। साल हाँ हाँ।
हमने प्लान किया था कि उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, इन तीनों ज़िलों में हर छोटे शहरों को प्रदेश की राजधानी से जोड़ना।
हम्म। हम्म।
प्रदेश की राजधानी में बीमारी हजारी है तो आदमी को जाना है, व्यापार करना है तो जाना है, इंडस्ट्री फैक्ट्री लगानी है, एनओसी लेनी है तो जाना है।
हम्म।
तो हमने प्लान किया था, ग्यारह सीटर प्लेन था
हम्म।
और चार सीटर गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही थी। गवर्नमेंट में हमारी बातचीत हुई थी, चौबीस हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये का टिकट रखा था हमने।
हम्म।
तो चौबीस हज़ार गवर्नमेंट हमको सब्सिडी देती थी कि चार उनके पैसेंजर, माने उनके अधिकारी जाएं, उनके नेता जाएं, उनके कोई भी जाए, तो चार लोगों को हम ले जाएंगे फ्री।
हम्म।
अगर नहीं जाते तो हम टिकट बेच लेते हैं।
हम्म।
एक घंटे उड़ाने का चौबीस हज़ार खर्च था, तो हमने कहा जो चौबीस हज़ार लगना हो तो गवर्नमेंट दे देगी, बाकी हम जो सात टिकट बेच लेंगे उसमें हमारा प्रॉफिट आ जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर वो कार्गो भी ये वो मतलब बहुत प्लान था, बहुत मतलब डिटेल्ड प्लान था, लेकिन वो बम ब्लास्ट होने के बाद फिर मन टूट गया। फिर घर पे
क्या कहानी है सर? कब हुआ था? साल 2010 में हुआ था ब्लास्ट?
बारह जुलाई दो हज़ार दस।
क्या हुआ था सर, कहानी क्या है?
कहानी कुछ नहीं, जब मैं राजनीति में आया तो जैसे मैंने कहा कि मैं लोगों से मिलने लगा, लोगों ने कहा नंदी को देखा, नंदी को छुआ, नंदी के पास सेल्फी ली, इस टाइप का वो हो गया, फ़ोटो खिंचाने की होड़ लगी। एक शादी थी,
I am sorry, it's little personal, it's traumatic also. ये जो इंसिडेंट है आपके साथ, थोड़ा सा भयावह इंसिडेंट है बॉम्ब ब्लास्ट होना, लेकिन फिर भी मैं अगर आप बता सकें आप। शादी थी।
नहीं नहीं, वो तो मैं मतलब इसको बताता हूँ, पुनर्प्राप्त जन्मोत्सव मनाता हूँ। आदमी भूल जाता है, ऐसे दिन को याद नहीं रखना चाहता जहाँ पर जिन लोगों की डेथ हो गई, दो तीन दो तीन लोगों की डेथ हो गई, एक गाय मर गई, एक कुत्ता मर गया, कौन याद रखना चाहता है। लेकिन मैं पुनर्प्राप्त जन्मोत्सव मनाता हूँ 2011 से लगातार। ये शुरुआत ऐसी हुई, जब मैं राजनीति में आया तो तमाम लोग मेरे साथ जुड़ने लगे। एक शादी थी यहाँ पर मेवालाल की बगिया नैनी में, उस शादी में गया था।
अच्छा।
तो शादी में तमाम लोग मेरे साथ फ़ोटो खिंचाने लगे, फ़ोटो खिंचाने लगे।
हम्म।
फिर उस शादी के बाद मैं एक और शादी में गया, रेवती रमन जी का पेट्रोल पंप है उसी पे।
हम्म।
तो बारात में मैं चल रहा था पैदल पैदल, मेरे बच्चे चूँकि देहरादून में एक बच्चा अभी अब्रॉड हैं, लेकिन उस समय देहरादून में पढ़ रहे थे, एक वेलम बॉयज़ में पढ़ रहा था और एक काशिका में पढ़ रहा था।
हम्म। हम्म।
बेटियाँ हमारी एस एम सी में पढ़ती। तो बच्चे चूँकि हॉस्टल में रहे, क्लास टू से ही हॉस्टल में रहे, तो जब आते थे तो मैं पापा जी हम भी चलेंगे, तो मुझे लगता था हम टाइम नहीं दे पाते, साथ लेके चलते हैं घूमने चलते। तो शादी में गए थे बच्चे भी, मेरे दोनों बच्चे गए हुए थे। तो शादी में बारात में मैं जैसे ही गया तो दिलीप मिश्रा नामक एक वो है ब्लॉक प्रमुख, ब्लॉक प्रमुख बनने से पहले से ही ये कहानी शुरू हुई, जो उसने दुश्मनी मानना शुरू कर दिया।
ब्लॉक प्रमुख था।
क्या हुआ, मेरी मील थी वहाँ पर, और मील में या इंडस्ट्रियल एरिया में तमाम गुंडे अपराधी होते हैं।
हम्म।
कोई कहता मेरा मैनेजर रख लो, कोई कहता मेरा लेबर रख लो, पैसे वसूली, कभी गेट मैन को ही वॉचमैन को ही दो थप्पड़ मार दिए तो दादागिरी करते थे।
हम्म।
तो वहाँ पर दो सौ रुपये मीटर प्लाट था। व्यापारी मुझे क्यों मदद किया, मदद भी इसीलिए किया क्योंकि व्यापारियों को लगा कि मेरा कोई नेता है, मेरी कोई, हमको कोई सेव कर सकता है, हमारी कोई रक्षा कर सकता है, इसलिए व्यापारियों ने मेरा सपोर्ट किया।
हम्म।
तो क्या हुआ कि आया वो, कहा कि चुनाव लड़ रहे हैं, मतलब इन लोगों का इतना आतंक था कि दो सौ रुपये मीटर का प्लाट डेढ़ सौ रुपये में बेच के भाग रहे थे।
हम्म।
राजीव अग्रवाल है, उसके घर में आग आग लगा दिया था इन लोगों ने, जूते से मारा, तो वो बल्कि मतलब उस गम में बल्कि सुसाइड किया या शायद उसकी डेथ हो गई, मुझे पता नहीं है पूरा। तो वो आया मेरे पास, मेरी मिल थी राइस मिल, बोले चुनाव लड़ना है चंदा दे दो। हम अपने गले पे बैठे थे, इक्यावन सौ रुपये दे दिए। इक्यावन सौ बड़ा मतलब बड़ी बात होती है।
हम्म।
तो बोले नहीं इक्यावन सौ कम है, तो मैंने ग्यारह हज़ार दे दिया। तो ग्यारह हज़ार दिया, मेरे मुंह में फेंक दिया उसने पैसा।
हम्म।
हम लोग पैसे को सर लगाते हैं, लक्ष्मी है, पूजा करते हैं।
हम्म।
तो हमने तुरंत पैसे को ऐसे उठाया, मत्थे लगाया, पैसा गले में रखा, हमने कहा भगो यहाँ से, हम सेल टैक्स देते हैं, इनकम टैक्स देते हैं, गुंडा टैक्स नहीं देते।
हम्म। हम्म।
चंदा इच्छा से दिया जाता है, चंदा डोनेशन मन की जो आदमी की श्रद्धा भाव है उससे दिया जाता है।
हम्म।
हम सेल टैक्स देते हैं, इनकम टैक्स देते हैं, गुंडा टैक्स नहीं देते।
हम्म।
जाओ यहाँ से। चला गया। समाजवादी पार्टी की सरकार थी, आपने देखा ही है समाजवादी पार्टी की सरकार में किस तरह से गुंडागर्दी खुल के चरम सीमा पे होती।
नहीं नहीं, ये तो 2010 की घटना है ना।
नहीं, दस की घटना है, लेकिन शुरुआत कहाँ से हुई, क्यों हुई ये घटना?
अच्छा, सात के पहले शुरुआत हो चुकी थी।
विधायक बनने के पहले मेरे पास आया कि पैसा मांगना, पहले विधायक बनने के पहले मेरे पास आया कि भाई पैसा दो, हाँ मतलब ये पैसा मांगा चंदा, हमने नहीं दिया।
हाँ, मैं समझ गया, आपके आप साथ में विधायक बने उसके पहले शुरुआत हो चुकी, ये सब चीज़ें हो चुकी थी। ठीक है, अब दस में आप अच्छा अच्छा, ठीक ठीक।
नहीं, पहले वहीं सुन लीजिए तभी आपको को रिलेट कर पाएंगे। तो ब्लॉक प्रमुख का चुनाव दस दिन बाद था। ब्लॉक प्रमुख का उसने पर्चा खरीदा होगा, भरा होगा। एक पासी था, वो चुनाव में पर्चा खरीद लिया भरने के लिए।
हम्म।
इसको पता चला होगा, गया उसकी पेट में चापड़ मार दिया, पेट में से चापड़ मार दिया, आते बाहर निकल आई, बेहोश हो गया वो, मरा कि बचा मुझे पता नहीं, लेकिन उसको लोग ले गए। फिर उसके डर के मारे कोई वहाँ से पर्चा लिए ही नहीं उसके खिलाफ। तो चुनाव आज है, सत्ताईस तारीख को जैसे चुनाव की वोटिंग हो जाएगी, मेरे खिलाफ कोई प्रत्याशी ही ना लड़े तो मैं तो सत्ताईस तारीख को ही विधायक हो गया ना, काउंटिंग का थोड़ी इंतजार है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वैसे ही उसके खिलाफ कोई पर्चा ही नहीं भरा तो, तो जिस दिन था वो निर्विरोध हो गया।
निर्विरोध हो गया।
तो निर्विरोध होने के बाद मेरे घर दरवाजे पे आके खूब फायरिंग करी उसने, मील पे।
अच्छा। हम्म।
मैं अपना बढ़िया आदमी, नट बोल, पुल्ली, पेचकस, प्लास, मतलब मशीन, चैन, पट्टा, इसी में लगा रहा, चक्की। मैंने कोई रिएक्ट नहीं किया। फिर उसके बाद मैं अपने बच्चों को शादी में लेकर के गया था।
हम्म। कट टू बारह जुलाई दो हज़ार दस।
और सा नहीं नहीं, वो मैं बता रहा हूँ बिना विधायक रहे, बिना विधायक रहे तो ये ये घटना तो बिना विधायक रहे हुई ना, पैसा मांगा नहीं दिया हमने।
अच्छा। हाँ हाँ ठीक है।
तो मैं बच्चों को लेके शादी शादी बच्चे आते थे मान लो स्कूल से, कॉलेज मतलब हॉस्टल से, तो मुझे लगता था बच्चों को चलो घुमाते हैं थोड़ा ये होगा।
ठीक।
तो मैं शादी में गया, एक शादी, दूसरी शादी में जैसे गया रेवती रमन के पेट्रोल पंप के पीछे, उसी शादी में ये चूँकि ब्लॉक प्रमुख बन गया था, मैं भी शादी में गया था।
हम्म। हम्म।
तो शादी में रहे होंगे सौ लोग, तो पचहत्तर लोग तो मेरे पास आ गए फ़ोटो खिंचाने के चक्कर में।
हम्म।
इसको लगा कि मैं इसी गांव का रहने वाला, मैं ब्लॉक प्रमुख, और ये इतना लोकप्रिय कि लोग इसके साथ फ़ोटो खिंचा रहे हैं। तो उसने मेरे गनर से जानबूझ के धक्का दे के झगड़ा कर लिया। मैंने गनर का नहीं, धक्का दे के झगड़ा किया। मैं छुड़ाने लगा, जैसे गनर से धक्का किया दे के लड़ाई करने लगा, तो मैंने छुड़ाया, मतलब बीच बचाव करके छुड़ाना शुरू कर दिया।
हम्म।
मैंने छुड़ाना शुरू किया तो उसने मेरी कॉलर पकड़ ली। भाई जैसे गनर से धक्का दे के धक्का मुक्की करके लड़ाई करने लगा, तो मैंने बीच बचाव करके उसको छुड़ाना चाहा,
हम्म।
तो उसने मेरी कॉलर पकड़ ली।
हम्म।
उसने मेरी कॉलर पकड़ी, मैंने भी उसकी कॉलर पकड़ ली।
हम्म।
उसने एक फाइट मारा, मैंने भी एक फाइट मारा।
हम्म।
क्योंकि उसका गांव था, बहुत सारे लोग आ गए, हमारे साथ जो लोग थे भग गए।
अच्छा।
मैं, मेरा बेटा, दोनों बेटे और एक गाड़ी मेरे साथ, तीन गाड़ी चलती थी, दो गाड़ी भी भग गई, जान बचा के भग गए क्योंकि गांव था पूरा टूट पड़ा, बारात में एकदम भगदड़ हो गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं आप समझिए अपने बच्चों को लेकर के ऐसे भागा हूँ,
हम्म।
तो सामने जैसे रोड यहाँ बंद हो जा रही है, जैसे यहाँ सोफा लगा रोड बंद है, मतलब कुछ था ही नहीं, और पीछे से मुझे लोग दौड़ा लिए, वही सारे लोग।
हम्म। अच्छा। हम्म।
मैं अपने बच्चों को लेकर के नाले में छिपा।
अच्छा।
इंडस्ट्रियल एरिया में बड़े बड़े नाले होते हैं, पानी नहीं होता, घास फूस होता है, वहाँ छिपना पड़ा मुझे। लेकिन देखा कि धक्का मुक्की, मतलब शोर मच रहा है, लोग इधर आ रहे हैं। फिर मुझे लगा यहाँ आ जाएंगे, अगर एक एक थप्पड़ भी मारेंगे तो मारे मारे जाएंगे, बचेंगे नहीं।
हम्म।
फिर मैंने अपने ड्राइवर से कहा कि तुम गाड़ी बिना लाइट जलाए पहले उतर के रेकी कर लो और गाड़ी बैक करके इधर से, क्योंकि इधर तो दीवार है, इधर भाग ही नहीं सकते, आप मुंह इधर मोड़ लो उधर की तरफ रेकी करके।
हम्म। हम्म।
तो बेचारा रेकी उकी करके अनवार ड्राइवर था, उसने मोड़ के गाड़ी का मुंह उधर किया।
हम्म।
फिर मैं गाड़ी पर बैठा और हमने कहा कि चाहे कोई सामने आ जाए चढ़ा देना, रोकना मत, बच्चे हैं साथ में।
हम्म।
फिर कोई आया नहीं, बहुत तेज़ी में गाड़ी लेकर के चले आए घर पे, फिर कोई आया नहीं। तो यही वो रंजिश मानने लगा
ठीक है, दिलीप मिश्रा के मन में आपके हिसाब से ये रंजिश हो गई।
दिलीप मिश्रा, मन में आया कि नहीं ये रंजिश हो गई ऐसे ऐसे।
ठीक है।
फिर दिलीप मिश्रा के जो अपने कर्म थे, उसी कर्म की वजह से उसके ऊपर पचासों मुकदमे पहले से थे, उसी में वो किसी की हत्या हत्या कराने की सुपारी लिया था, जेल चला गया। उसको ऐसा लगा कि हम मंत्री हो गए हैं इसलिए वो जेल चला गया, वो ऐसा ऐसा मानने लगा और पुलिस उसको ढूंढने लगी।
क्षेत्र में भी लोग यही कहते हैं कि आपने मंत्री बनते ही दिलीप मिश्रा को सबसे पहले जेल भिजवाया।
देखिए मैं अभी ये क्या बोलते हैं, इसी सरकार में आरएसएस के कोई नेता को मरवाने की सुपारी लिया था, पुलिस ने सुना सर्विलांस ने और पकड़े।
हम्म।
ये इनको किसी को मतलब मैं ऐसा समझता हूँ, मैं भगवान को बहुत मानता हूँ और इलायची दाना चढ़ाता हूँ भगवान को मंदिर में, बतासा चढ़ाता हूँ, किशमिश चढ़ाता हूँ भोग लगाने के लिए, और चींटी का झुंड रहे और पैर पड़ जाए, चींटी दब जाए तो उससे मन गिनगिनाता, भगवान कैसे गलती हो गई। पूजा पाठ करने वाले, भगवान को मानने वाले, तो हम इन सब चीज़ों पे भरोसा नहीं करते, इन सब चीज़ों पे विश्वास नहीं रखते। ऊपर वाला सज़ा देने वाला है। उनके कर्म ऐसे हैं कि वो आरएसएस के किसी आ, सुजीत सुजीत है ना, सुजीत सिंह, उसकी हत्या हत्या कराने की सुपारी लिया था और सर्विलांस से सुना गया तो उसको पकड़ करके गिरफ्तार किए, जेल भेजे अभी इस इस सरकार में।
अच्छा। ठीक है। अच्छा, आपने उधर वो जेल चले गए, उनको लगा कि दिलीप मिश्रा को लगा कि आपने भिजवाया।
हाँ, वो उसको लगा होगा, उसको लगा होगा ऐसी जेल क्या कि उस अपने कर्म से जेल चले गए। पैंतीस मतलब हम तो 2007 में राजनीति में आए, उनके ऊपर सत्तानवे से मुकदमा लिखा जा रहा है, उन्नीस सौ सत्तानवे से मुकदमा है और बीसों पच्चीसों मुकदमे हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
चापड़ मार दिया
हम्म।
ब्लॉक प्रमुख बनने के लिए, तो वो उनके कर्म है।
हम्म हम्म हम्म।
तो खैर वो ऐसा हुआ।
तो फिर उसने अपना जेल में रह के प्लानिंग यानी नागपुर में वो बियर बार में कहीं चाकू को दिखा करके किसी से झगड़ा वगड़ा करके वहाँ अपना सेटिंग करके वहाँ नागपुर में बंद हो गया जेल में।
अच्छा।
तो पुलिस लाई होगी यहाँ पे। तो उसके दिमाग में जो भी रहा हो, इन लोगों ने प्लान करके बम प्लांट करके हमें आरडीएक्स बम से उड़ा दिया।
क्या हुआ था बारह जुलाई के दिन?
मैं रोज़ की तरह मेरी आदत है, जैसे मैं मंदिर दर्शन करने के बाद ही जनता को सुनता हूँ। घर से उतरा, विजय प्रताप एक पत्रकार हमारे भाई हमारे बीच नहीं रहे, वो आए थे उनको, क्योंकि एक दिन पहले ग्यारह जुलाई को बेटन रिले आई थी ओलंपिक की, तो बेटन रिले चूँकि हम मिनिस्टर थे तो हमको रिसीव करके पूरे शहर में घूमना था।
हम्म। जी।
डीएम एसपी सारे लोग थे, यूनिवर्सिटी में भी कार्यक्रम था। एक दिन पहले डीएम संजय प्रसाद डीएम थे, ये सारे लोग हम लोग साथ में बैठ के डिनर किए। मोहम्मद कैफ, आरपी सिंह, पीयूष चावला, <clears throat> ये सारे क्रिकेटर वगैरह सब लोग हम लोग बैठ के डिनर विनर किए।
हम्म। हम्म।
नेक्स्ट डे हम जैसे ही घर से निकले तो मैं वही उसी दिन ग्यारह को मिला हमें विजय प्रताप कि भैया मैं एक काम है और घर में मिलना है।
ठीक है।
मैंने कहा कल सुबह आ जाओ।
हम्म।
सुबह आया मैं, मेरी आदत थी, मुझे बताया सुनना है, तो मैंने कहा चलो भाई मंदिर हो लें फिर आके सुनते हैं।
हम्म।
वो भी बेचारा मेरे साथ साथ चल रहा था। मैं मंदिर पहुंचता कि गाड़ी में बम फेंट था और वहीं जैसे ही मैं घर से निकल के दूसरे घर तक पहुंचा हूँ, वहीं पे रिमोट बम से हमला कर ब्लास्ट हुआ। मैंने ऐसे हाथ किया, ये हाथ उड़ गया, पूरा हाथ उड़ गया था।
हम्म।
तो थाई की मांस लगा लगा के चौदह ऑपरेशन कर बना, ये गला उड़ गया, ये मेरा पूरा पेट, ये मोटरसाइकिल पार्ट्स ऐसे घुसे हैं, ऐसे आर पार हो गए, यहाँ से लेकर के यहाँ तक।
ये पूरा ग्राफ्टेड है।
ये पूरा ऐसे दो पल्ले का दरवाज़ा होता है, इस तरह से पेट खुला था।
हम्म।
मेडिकेटेड बैग में छोटी आंत इधर, बड़ी आंत इधर, जैसे नहीं कोई बहुत घड़ी ले लीजिए उसके अंदर के पार्ट दिखते हो चलते चलते, ऐसे आते ऐसे चलती थी, पॉलीथीन में रखी हुई आठ हफ्ते तक,
आठ हफ्ते तक।
आठ हफ्ते तक। डेढ़ फीट छोटी आंत और डेढ़ फीट बड़ी आंत डैमेज हो गई थी, काट के निकाल दी गई। तो बस ऐसे ही बम ब्लास्ट हुआ, लेकिन मेरे दिमाग में था, हाँ मुझे एक दिन पहले कोई कह रहा था कि ये लोग प्लान कर रहे हैं गाड़ी उड़ा देंगे, बम से उड़ा देंगे, ऐसा ऐसा, और टीवी में आएगा, अखबार में आएगा, ऐसा बोल रहे थे। मुझे लगा कि खास बनने के चक्कर में लोग नहीं कान में बात करते हैं ये वो, तो ऐसे ही कहा होगा।
हम्म।
लेकिन जब बम ब्लास्ट हो गया, मैंने ऐसे हाथ किए, पूरा हाथ उड़ गया, गला, पेट।
हम्म।
मैं भाग करके एक कनौजिया है, धोबी है लड़का, उसके घर में घुस गया, ऐसे दरवाज़ा बंद कर लिया। फिर मैंने उसी से कहा भैया मेरे ड्राइवर को फ़ोन लगा दो। बोले भैया नंबर बता, हमका तिरानवे पैंतीस पंद्रह उनसठ सतहत्तर मिलाओ।
हम्म।
फिर ड्राइवर अनवार से हमने कहा, अनवार से बोला हमका अनवार गाड़ी लगाओ, हमारे ऊपर बम से हमला हो गया।
बोले भैया मंदिर की तरफ लगाए, हम कहा नहीं मंदिर की तरफ मत लगाओ। फिर मुझे लगा साला गाड़ी में कहीं ना बम फीट हो, कल कह रहा था कोई।
हम्म।
फिर एक अनूप अग्रवाल है, वो दो दिन पहले ही वैगन आर गाड़ी ख़रीदा था, उसको फ़ोन किए, वो आया गाड़ी लेकर के, तो मुझे बीच में बैठा ला।
हम्म। हम्म।
मेरे मतलब मेरा इतना खून बह गया कि वो लोग मतलब बाल्टी से उलझ करके और कपड़े से ऐसे सान सान करके कहीं पुलिस आए हम ना फंस जाएं, जिसके घर में थे वो मतलब ऐसे साफ किया। मैं घर पहुंचा हूं तो अभिलाषा जी ऐसे मतलब चादर उठाई, जो वो लगा था पर्दा, पर्दा ऐसे फाड़ा, हाँ पर्दा ऐसे फाड़ा, वो मेयर तो थी नहीं उस समय, ऐसे पर्दा फाड़ा, पर्दा लपेट दिया कि लटक गया था यहाँ पे।
अभिलाषा जी आपकी वाइफ। हम्म। नहीं नहीं। हम्म।
यहाँ आर्टरी की एक नस होती है जो यहाँ से लेकर यहाँ तक सीधी होती है, अगर एक सूत भी, एक सूत और बढ़ जाता तो बोलते हैं कि अगर आप यहाँ बैठे हैं तो ये छत पे जाएगा खून, अपने इतना प्रेशर हो जाए टुल्लू का पाइप नहीं निकल जाए पानी तेज़ी से जाए, उसी तरह से खून छत पे जाएगा, विद इन फाइव मिनट में मतलब पूरा खून निकल जाएगा, आदमी वहीं डेथ हो जाता।
जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ हाँ हाँ। जी जी जी।
तो कुदरत ने बचाना था तो देखिए एक सूत बच गया, एकदम यहाँ तक है, जरा सा और बढ़ता तो मतलब वो हो जाता।
हम्म।
खैर मुझे लगा गाड़ी में बम ना फीट हो, आप सोचिए मेरे घर से सीधा है जीवन ज्योति का रास्ता, लेकिन राजू पाल को दौड़ा के मारा गया था, मेरे दिमाग में ये भी चल रहा था।
हम्म।
मैं गया अपने घर से मानसरोवर, मानसरोवर से मोती महल, मोती महल सब्जी मंडी, सब्जी मंडी से हनुमान मंदिर, हनुमान मंदिर से जीवन ज्योति।
हम्म।
जीवन ज्योति पहुंचा तो मेरे साथ कुछ लोगों ने पिस्टल निकाल के डॉक्टर बंसल को तान दिया। मैंने उनको डांटा, क्या कर रहे हो डॉक्टर हैं।
हम्म।
फिर डॉक्टर बंसल कार्तिकेय शर्मा ने मेरे सर पे हाथ रखा, फिर मैं बेहोश हो गया। मुझे पता नहीं सात दिन क्या हुआ, उन्नीस तारीख को होश आया।
क्या हुआ होश आया?
कुछ नहीं होश आया तो ये हाथ ऐसे बंधे थे, पेट ऐसे फटा था, इधर छोटी हाथ इधर बड़ी हाथ,
हम्म।
बस ऐसे ही साथ मतलब फिर वो सीसीएम है, क्रिटिकल केयर मेडिसिन पीजीआई में, तो क्रिटिकल केयर मेडिसिन में पांच बेड थी, शायद सात बेड थी उस समय।
हम्म।
सात बेड में सात लोग भर्ती, तीन लोग मर गए वापस, फिर तीन लोग जाते, फिर चार लोग मर गए, फिर चार लोग जाते। जैसे उसमें वेटिंग रहती है कि जो नहीं बचने लायक है अंतिम प्रयास करने शायद बच जाए।
हम्म। हम्म।
तो सीसीएम में मैं रहा हूँ आठ हफ्ते। और क्या बीती होगी उस पत्नी पे जिसका हर घंटे दो तीन डेड बॉडी देख रही कि जा रही है यहाँ से।
हम्म।
तो ऐसे ही रहा।
बारह, अभी और भी बातें थोड़ी थोड़ी है। बारह का चुनाव आप हार गए थे तीन सौ वोट से,
चार सौ चौदह वोट से
चार सौ चौदह वोट से।
दो सौ आठ वोट और मिल जाता अगर हमें तो हम चुनाव जीत जाते, माने उनका कम होता हमारा बढ़ता, तो हम दो वोट से जीत जाते।
हाँ। रिकाउंटिंग क्यों नहीं करवाया? जब रिकाउंटिंग की बात हुई वहाँ पे पोलिंग बूथ, काउंटिंग बूथ पे, तो बोला गया कि रिकाउंटिंग करवा लीजिए तो शायद आप जीत जाएंगे।
देखिए हम लोग बहुत शराफत ना, नहीं नहीं नहीं,
वहाँ पे मौजूद एक शख्स थे जो हमको ये जानकारी दे रहे थे कि अगर आप रिकाउंटिंग करवाते तो शायद आप जीत जाते, लेकिन आपने, लेकिन आपने कंसीड किया।
हाँ हाँ रिकाउंटिंग कराते तो जीत जाते। हम बहुत, देखिए हम आपको बताएं, हम बहुत शराफत की ज़िंदगी जीते हैं और जो मिला वो सिर माथे लगाते हैं। केसी देवी पटेल जी का बेटा, चूँकि वो लोग ख़ानदानी नेता हैं, उनके पिताजी नेता, उनकी माता जी नेता, रेवती रमन को जीता घोषित कर दिए थे।
हम्म। हम्म।
समाजवादी पार्टी की सरकार बन रही, ऐसे रुझान ही आए थे। वहाँ डीएमएसपी आए और काउंटिंग बंद हो गई मेरे यहाँ, और फिर वहाँ घुसने नहीं दिया गया, लाठी चार्ज कर दिया गया और 414 वोट से हमें हारा घोषित कर दिया गया।
हम्म। हम्म।
उसको भी 500 वोट से कुछ हारा घोषित किया था रे, रे, दीपक पटेल को, लेकिन उन्होंने कहा आत्मदाह कर लेंगे, धरना प्रदर्शन सब शुरू कर दिया वहाँ, तो उसकी रिकाउंटिंग हुई और वो जीत गया।
हम्म। हम्म।
रेवती रमन का बेटा हार गया और वो जीत गया।
हम्म।
लेकिन हमें लगा कि मतलब जब इस तरह की बातें हुई, मैं वापस चला आया, पैदल पैदल घर चला आया। मैंने जो मिला वो सिर माथे लगाया। फिर हालांकि रेट वगैरह सब की हमने कि बेईमानी से हराया गया ये वो, फिर क्या होता है आप जानते ही हैं।
हम्म।
तो, तो हमने सिर माथे लगा।
अच्छा, बारह में लेकिन परिवार में दो बड़ी घटनाएं होती हैं आपके, एक तो चुनाव वानाव हारने वाली थी, लेकिन आपकी पत्नी भाजपा ज्वाइन करती हैं और
नहीं, भाजपा नहीं ज्वाइन करती
भाजपा की टिकट, भाजपा ही से मेयर बनती है ना पहली बार।
ना ना ना, नहीं नहीं, अभी मैं बताता हूँ।
अरे अभी मेरी बात हो रही थी, उन्होंने बताया। हाँ।
2012 में मार्च में हम चुनाव हार गए, जबकि देखिए मुझे पहला जब चुनाव लड़ा तो चौंतीस हज़ार आठ सौ बयालीस, आठ सौ छियालीस वोट मिले और दूसरी बार बयालीस हज़ार चार सौ चौदह वोट मिले, माने पच्चीस परसेंट वोट बढ़ा।
हाँ। हाँ, हाँ, वो तो बताया आपने। हम्म। हाँ।
जीता हो कोई भले, लेकिन वोट बढ़ने का मतलब लोगों का प्यार, विश्वास, आस्था बढ़ी ना मेरे ऊपर।
हम्म।
कम हो, चौंतीस से तैंतीस हज़ार होता, इकतीस होता, पाँच सौ कम होता, हज़ार कम होता तो लगता कि भाई हम अच्छा काम नहीं कर रहे। चौंतीस से बयालीस हज़ार हुआ, पच्चीस परसेंट वोट बढ़ा मेरा और हम चुनाव हार गया।
हम्म। हम्म।
चुनाव हार गए, मार्च में चुनाव हारे, अप्रैल मई छोड़ दो, जून में चुनाव हुआ, अभिलाषा जी को हमने चुनाव लड़ा दिया निर्दल, चुनाव चिन्ह सुराही,
निर्दल लड़ाए। सुराही, अच्छा हाँ, पहला सुराही था, ठीक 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 ठीक।
ना हाथी था ना पंजा था ना साइकिल था ना फूल था, चुनाव चिन्ह सुराही।
हम्म। सुराही था, हाँ।
और अस्सी में से अस्सी वार्ड जीते हैं।
अस्सी से अस्सी वार्ड,
इलाहाबाद में अस्सी वार्ड है, अस्सी में हम जीते हैं,
ठीक।
तो ये मेयर हो गया।
फिर आप कांग्रेस में।
नहीं, अस्सी वार्ड जीत गए, चुनाव जीत गए।
हम्म।
आदरणीय amit shah जी प्रभारी बन के आए।
हम्म।
ये 2012 में हम जीते, 2013 की बात बता रहा हूँ।
हम्म।
2013 में जब वो प्रभारी बन करके आए, आदरणीय मोदी जी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार घोषित हो चुके थे, तो यहाँ पर उन्होंने देखा, चर्चा थी, सभी जगह सर्वे हुआ था, कैसे क्या कौन जीत सकता है कैसे।
हाँ, लोकसभा चुनाव।
पूरे उत्तर प्रदेश में बीजेपी के उस समय बारह मेयर थे,
हम्म।
ग्यारह पे बीजेपी और यहाँ बीजेपी की जमानत जब्त थी निर्दल पे।
हम्म।
तो उन्होंने मुझे बुलाया, मेरे साथ बैठ के बातचीत हुई, मतलब घंटों बात हुई, वन टू वन।
हम्म। अब आप और amit shah,
हाँ,
और कोई नहीं कमरे में?
कोई नहीं,
किस बारे में बातचीत हुई थी?
नहीं यही चुनाव जीतना, कैसे राजनीति में कैसे आना, जैसे जितनी है बात तो आपसे हुई, लगभग इतनी बात, इसमें थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है।
अच्छा, ठीक है, ठीक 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 है। ज़्यादा वाला होगा तो हमको बता दीजिएगा।
नहीं, कम ज़्यादा कुछ नहीं। तो इतनी बात हुई। बात होने के बाद उन्होंने कहा हमारी पार्टी में आ जाइए।
हाँ।
हमने कहा सर ये तो बड़ा निर्णय है, हम सोच के बताएंगे।
हम्म।
फिर मैं यहाँ आया, मैंने भाई एक विधानसभा का विधायक था,
हम्म।
तीन विधानसभा मान लीजिए मेयर हो गया, लेकिन विधानसभा जो सीट, लोकसभा की जो सीट थी उसमें एक ही विधानसभा थी, चार गांव की थी, बारह, करछना, मेजा, कुराव।
जी।
तो हमने बारह से भी बुलाया अपने लोगों को, करछना से भी बुलाया, मेजा से भी बुलाया। सबने कहा नमो नमो वाह भैया तुम बीजेपी से लड़ा।
हम्म।
एक ने तो हद ही कर दी। शंकरगढ़ में गोपाल केसरवानी हैं, बीजेपी के पुराने नेता हैं और मुरली मनोहर जोशी जी का तमाम मतलब उनके साथ काम रहे।
हम्म। शंकरगढ़ एमपी बॉर्डर लगता है आपका।
हाँ,
हाँ।
एक पुलिस के दरोगा ने उनको दो तीन थप्पड़ मार के जीप पे बैठाल करके ले जाके लॉकअप में बंद कर दिया था।
हम्म।
उनको लग रहा था कि ये बसपा के मंत्री हैं और मैं बीजेपी का आदमी रहा हूँ, इनके चुनाव में भी मदद नहीं किया, तो पता नहीं मेरा सुनेंगे कि नहीं सुनाएंगे। उन्होंने बताया नहीं। मुझे किसी ने बताया कि गोपाल चाचा सम्मानित आदमी है और दरोगा ने बदतमीजी करके बंद कर दिया। मैंने एसएसपी से बात करी, हमने कहा मारने का अधिकार किसने दिया, और उसको सस्पेंड कराया।
हम्म।
जब वो सस्पेंड हो गया, फिर जो भी दरोगा पोस्ट हुआ, हमने कहा देखिए व्यापारी वर्ग हैं, व्यापारी को परेशान मत करना, नहीं व्यापारी को परेशान करो तो एक मिनट नहीं रहोगे। अरे गोपाल चाचा हमारे चाचा हैं, इनका ध्यान रख। तो चाचा बहुत खुश थे, सब बातचीत हो रही थी, ऐसे उठे वो लंगड़ा के चलते हैं थोड़ा, और गांव में जैसे होते नहीं बनिए, हवाई चप्पल पहने हैं, गंदा कुर्ता पहने हैं, होते करोड़पति अरबपति हैं, साबुन तेल मंजन किराने काजू मेवा सब बेचते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ऐसे निकले और पचास पचास हज़ार की दो गड्डी निकाले, ए बेटवा तू बीजेपी से, लंगड़ा लंगड़ा के चले, और ए बेटवा तू बीजेपी से लड़ा, नमो नमो वाह, ये ले एक लाख।
हम्म।
अरे हम कहा चाचा हम पूछे बरे बुलाए, पैसा ना चाहिए रखो का।
हम्म।
तो कहा नहीं बेटवा तू लड़ा बीजेपी से। तो मैंने समझा कि इतना उत्साह है लोगों में।
हम्म।
मैंने पांचों विधानसभा में पूछा, सब नहीं कहा। तो 25 दिसंबर 2013, 24 दिसंबर 2013
हम्म। हम्म।
अमित भाई का फ़ोन आता है कि नंदी जी कहाँ? हमने कहा सर इलाहाबाद है। क्या कल सुबह दिल्ली आ सकते हैं आठ बजे? मैं कहा आ जाएंगे सर।
हम्म।
बताएं आप, क्या मोदी जी मिलेंगे?
हम्म।
तो मैं गया, हाँ उस समय कोहरा इतना, दिसंबर का महीना, 25 दिसंबर, भयानक कोहरा।
हाँ।
हमने ट्रेवल एजेंट से फ़ोन किया कि भाई ट्रेन बुक करा दो जाना है, तो कहा भैया कल प्रयागराज 9 घंटा लेट रही, वहाँ सुबह 8 बजे पहुँचना है। तो हम कहा फ़्लाइट कराओ, बनारस से फ़्लाइट, लखनऊ से फ़्लाइट, सब कोहरे की वजह से डिले थी। तो एक आप जानते हैं टोनी गुप्ता हैं साउथ अफ्रीका के,
जी।
वो मुझे, क्योंकि उनकी मम्मी आई थी यहाँ पर, हम लोगों ने गंगा स्नान कुंभ मेले में बड़ी वो की थी।
हम्म।
तो टोनी गुप्ता जी कहते थे मेरा जहाज़ पड़ा रहता है नंदी भाई, राहुल गांधी यूज करते हैं, सोनिया गांधी, मुलायम सिंह, अखिलेश सब यूज करते हैं, कभी भी आपको ज़रूरत हो तो बताइएगा, ये वो रखा रहता है।
हम्म।
तो मुझे लगा इससे ज़्यादा ज़रूरत तो हो नहीं सकती भाई, भावी प्रधानमंत्री जी से मिलना, amit shah जी से मिलना।
हम्म।
तो उनसे पूछा, बोले अरे नंदी भाई आपने पहली बार कहाँ मम्मी की इतनी सेवा करी, मैं भेजता हूँ। फिर उनका फ़ोन आता है कि नंदी जी वो विजिबिलिटी विजिबिलिटी नहीं दिखा रहा है, साढ़े नौ बजे उड़ेगा यहाँ से, ग्यारह बजे पहुँचेगा, छोटा जहाज़ है, ग्यारह बजे पहुँचे कोई मतलब नहीं।
हम्म।
तब तक बज गया आठ, साढ़े आठ, साढ़े नौ की ट्रेन थी प्रयागराज। मैंने अपने एक आदमी को फ़ोन किया, बोले भैया आप तो खिड़की उड़की बंद हो चुकी है, टिकट मिलेगा नहीं। हम गए बिना टिकट बैठ लिए ट्रेन पे। अच्छा हमने कहा हमारी बी एम डब्ल्यू उससे चलते हैं, तो हमारा अनवार ड्राइवर कह रहा भैया ट्रेन तो भी पटरी पे रेंग रेंग के चलती है, बी एम डब्ल्यू तो मतलब एक फुट भी नहीं दिखाई देता, एक्सीडेंट के चांस अलग। हम कहा अनवार भाई चलना है तो चलना है, तुम बी एम डब्ल्यू से चलो, हम ट्रेन से चल रहे हैं, कहीं जाम जूम होगा या कोहरा होगा तो हम फिर गाड़ी बैठ लेंगे। खैर बी एम डब्ल्यू भी निकाल दिया और ट्रेन पे भी। ट्रेन रोज़ लेट होती थी आठ आठ घंटे, उस दिन एक बूंद नहीं ली, मतलब एक सेकंड लेट नहीं हुई, सात बजे पहुंच गए दिल्ली। नहाए, हाँ नहाए धोए और पहुंच गए गुजरात भवन।
मीटिंग हम्म। हम्म।
गुजरात भवन गए तो सबसे पहला मेरा अपॉइंटमेंट था मीनाक्षी लेखी, सीतारामा रमन, निर्मला सीतारामा रमन, बहुत सारे नेता गाजियाबाद यहाँ वहाँ के बैठे थे, भीड़ लगी थी बम्पर।
हम्म।
मोदी जी थे, amit shah जी थे वहाँ पर। मेरा सबसे पहला अपॉइंटमेंट था।
हम्म।
मैं गया तो मुख्यमंत्री के सचिव के रूप में बहुत सारे आई ए एस थे, वो मुझसे पूछते हैं कि आपके पिताजी पॉलिटिशियन हैं?
हम्म।
तो हमने कहा नहीं, मैं खुद ही मंत्री रहा हूँ।
हम्म।
मतलब आदमी मेरा हाव भाव पहनावा उड़ावा भी मतलब बहुत वो जैसे नहीं ट्रेडिशनल कुर्ता पजामा है, पान खा के उस टाइप से नेता टाइप तो लगता नहीं।
हम्म।
और मेरी शुरू से फ़ोटो देखेंगे तो ऐसे ही रहा, कलरफुल कपड़े पहनना ये वो। तो बोले आपके पिताजी पॉलिटिशियन? मैं कहा नहीं भाई, मिनिस्टर रहा हूँ मैं मायावती सरकार में और इंस्टीट्यूशनल फाइनेंस वो।
हम्म।
खैर साढ़े आठ बजे तुरंत बेल बजी और मैं गया अंदर। तो amit shah जी से दूसरी मुलाकात थी, मोदी जी से पहली।
हम्म।
बट नेचुरल है कि मोदी जी की तरफ आकर्षण है, उनका पैर छूने लगे, तो मैं पैर छूने लगा तो उन्होंने मुझे गले लगाया।
हम्म।
आ, मतलब मोदी जी, मैं मुझे गले लगाया तो मतलब मोदी जी का पेट और मेरा कान, मैं झुक करके यादव से मिल रहा था तो मुझे गले लगाया, लंबे हैं तो ऐसे कान।
हम्म।
खैर बैठे, पूछा तो जितना पूछा जितना अभी आपको बताया सारी बात उनको बता दिया।
हम्म।
उन्होंने कहा ये कठिन होता है राजनीति में सबकी जमानत जब्त होना, ऐसा होना, कैसे हुआ। तो हमने कहा सर बहुत सारे नेता वन वे हो जाते हैं, मैं वन वे नहीं मैं टू वे हूँ। बोले मतलब? मैंने कहा सर मैं चुनाव जीतने के बाद लोगों को खोजना पड़ता है कहाँ है, मैं खुद ही खोज खोज के कार्यकर्ताओं से या अपने लोगों से मिलता हूँ, उनके घर प्रोटोकॉल बना करके जाता हूँ।
हम्म।
तो इसीलिए लोग मुझे चाहते हैं। गरीब लड़कियों की शादी में हंडा परात बल्टी लोटा जैक साड़ी ब्लाउज पेटी कोट गुड़ चावल पैसा जो भी हो सकता है, तेरहवीं है उसमें भी मदद इस तरह करते रहते।
ठीक है, फिर?
खैर उन्होंने कहा तो बोले हमारी पार्टी में आ जाओ।
हम्म।
मैंने कहा मैं नहीं सर, मेरे जैसा देश का करोड़ों नौजवान आपका फ़ैन है, आपकी एक बात पर।
हम्म।
बोले क्या? तो मैंने कहा आपने कहा टोपी नहीं लगाएंगे तो नहीं लगाए, देश में एक नेता नहीं जो कहे टोपी नहीं लगाएंगे। तो उन्होंने मुझे गले लगा लिया।
हम्म।
इतनी बात हुई, फिर मैं चला आया बाहर। तो फिर टीवी पे चल गया यहाँ पर कि नंद गोपाल गुप्ता नंदी का टिकट फाइनल बीजेपी से ये वो।
हम्म।
तो उसी में केसरीनाथ त्रिपाठी जी और जो भी लोग रहे,
हम्म।
यहाँ आत्मदाह कर लेंगे कार्यकर्ता, मतलब होता ही है जैसे ये सब पॉलिटिक्स में यही सब हुआ।
हम्म हम्म हम्म।
फिर मेरा टिकट कट गया, मेरे ऊपर आरडीएक्स बम ब्लास्ट हुआ था।
हम्म। हम्म।
और जब बम ब्लास्ट हुआ था तो मेरा चुनाव, मतलब मैं बिना लड़े रह नहीं सकता था।
हम्म।
तो फिर क्योंकि बम ब्लास्ट हुआ, कार्यकर्ता हैं भग जाएंगे, फिर अगर आप नहीं रहोगे तो फिर आपको कहीं ना कहीं दौड़ा के मार दें, मतलब हाँ पॉलिटिकल डिप डिप के अलावा भैया जो इतनी बड़ी दुश्मनी इन लोगों ने मान रखी, मेरी तो कोई दुश्मनी नहीं, लेकिन ये लोग रखते हैं।
पॉलिटिकली वो डिप होता जाता है, हाँ। हम्म।
और मैं मतलब जीवन में मैंने कभी अन्याय किसी पर किया नहीं, लेकिन अत्याचार मैं अपने ऊपर बर्दाश्त नहीं किया।
फिर आप कांग्रेस में गए।
मैं आप भी सुप्रीम कोर्ट में लड़ रहा हूँ मुकदमा।
हम्म। जी।
मैं कुदरत को मानता हूँ, ऊपर वाले को मानता हूँ, कानून को मानता हूँ, और कोई रास्ता नहीं। इनको सज़ा दिलाने के लिए हमें सुप्रीम कोर्ट तक लड़ना तो सुप्रीम कोर्ट तक लड़ाई लड़ना है।
ठीक है, तो फिर आप कांग्रेस में गए वहाँ से।
हाँ, तो जब टिकट वहाँ से सब कुछ बातचीत हो गई, टिकट हो जाएगा, सब कुछ हो गया, फिर मेरा टिकट नहीं हुआ। टिकट नहीं हुआ तो मैंने कांग्रेस में ज्वाइन किया।
राजीव शुक्ला ने और रीता बहुगुणा जोशी ने आपको प्रियंका गांधी से मिलवाया था।
रीता बहुगुणा जोशी नहीं मिला था,
राजीव शुक्ला ने?
हाँ राजीव शुक्ला ने मिला था।
केवल राजीव शुक्ला के?
हाँ, केवल राजीव शुक्ला ने।
और राजीव शुक्ला ही आपके चुनाव प्रचार में अमीषा पटेल को लेकर आए हैं? कौन लेकर आया? आप लेकर आए थे कि
राजीव शुक्ला जी से मेरे अच्छे संबंध रहे हैं, अच्छे हैं।
हाँ।
हम लोग अट्ठाईस तारीख, अट्ठाईस दिसंबर को दुबई चले जाते हैं। दुबई में Shahrukh Khan, new year party, Hinduja, Ashok Leyland, video सोचिए आके आदमी को टीवी नहीं देखने दिया, वीडियो कॉन के मालिक वेणुगोपाल दूत जी न्यू ईयर पार्टी देते हैं।
हम्म।
मैं बता रहा था संपत स्वरूप और ये जो है ज़िंदगी, संपत स्वरूप मेरे ऊपर हॉल में, मेरे इसके ऊपर हॉल है, दो सौ लोगों की पार्टी हो सकती है।
हम्म हम्म। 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 हम्म।
तो यहीं पर परेश रावल और उनकी पत्नी संपत स्वरूप जो ये जो है ज़िंदगी की सीरियल की मतलब लीड हीरोइन और वो मिस इंडिया रही हैं, तो वो बैठी थी हमारे साथ।
हम्म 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 हम्म।
तो सोचिए ज़िंदगी में क्या से क्या नहीं हुआ मेरे साथ। एक टीवी नहीं देखने दिया, वीडियोकॉन के मालिक दूत साहब हमको अपने बगल में बैठा करके
तो जाते हैं हर साल पार्टी में दुबई?
हर साल जाते थे, अब मंत्री हैं नहीं जाते।
अब नहीं जाते हैं।
हम्म।
अच्छा, हमको याद है जब 2017 के रनअप में बनारस में आ, सोनिया गांधी और शीला दीक्षित की का रोड शो था,
सुनिए, वहाँ पर लोगों ने कहा कांग्रेस,
कबीरचौरा अस्पताल के सामने आपने लगवाया था बहुत चौकस मंच, और वहां पे हो रहा था नाच गाना।
सुन लीजिए, आप पूछिएगा, आप पूछिएगा, वहाँ के लोगों ने कहा कि नंदी भाई ये पहली बार है कि बीजेपी के लोग मतलब कांग्रेस के मंच में, मतलब आज़ादी के बाद पहली बार है कि कांग्रेस के दफ्तर में आए।
हम्म।
तो मानने वाले लोग हैं, चाहने वाले लोग हैं, तो हमारे जो चाहने वाले लोग हैं तो हम वहाँ रहे तो वहाँ पहुँच गए, कांग्रेस के दफ्तर में लोग पहुँच गए।
हम्म। फिर सत्रह का चुनाव आता है और केशरीनाथ त्रिपाठी बोलते हैं चुनाव नहीं लड़ेंगे, राज्यपाल होने की मंशा थी उनकी और थोड़ा सा वरिष्ठ वरिष्ठता का बोध भी था शायद, जो भी था।
बीजेपी के बहुत नहीं नहीं, मतलब केसरीनाथ जी बहुत अच्छे इंसान हैं, मतलब आप समझिए इतनी सहृदयता आज हमको मतलब एक
और फिर आप शहर दक्षिणी की सीट खाली हो गई और आपको नहीं, वो तो ठीक है, मैं ये बोल रहा हूँ कि केशरीनाथ त्रिपाठी ने सीट खाली की तो फिर से आप चले आए बीजेपी में,
हाँ मिला गया बीजेपी में।
टिकट मिल गया, जीत गए।
हाँ जीत गए नहीं, ऐतिहासिक जीत गए, मतलब शहर उत्तरी, शहर पश्चिमी, शहर दक्षिणी, दक्षिणी में सबसे ज़्यादा वोट और तिरानवे हज़ार ग्यारह वोट पाने वाला, तिरानवे हज़ार वोट पाने वाला मैं पहला विधायक हूँ शहर दक्षिणी में जो आज़ादी के बाद इतना वोट मिला पहली बार।
हम्म। सर, आ, आपने जो अपने ऊपर आरडीएक्स के हमले का जिक्र किया, जो कहानी बताई है, चर्चा है कि दिलीप मिश्रा तो एक प्यादा थे, हमला विजय मिश्रा ने करवाया भदोही के, जिनसे आपकी अदावत के चर्चे इस पूरे क्षेत्र में, प्रयागराज भदोही का जो बेल्ट है, इस बेल्ट में आपके अदावत के चर्चे, आप लोगों की आ, दुश्मनी अगर कह लें, अगर आसान तरीके से कहना तो, तो
अदावत मतलब? हम्म।
हमारी किसी से क्या दुश्मनी है? हम आटा दाल हम आटा दाल चावल बेचने वाले, वीडियो चलाने वाले, चाट पकौड़ी बेचने वाले, हमारी किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है?
की चर्चाएं हैं। हम्म।
आप सोचिए ज़रा। वो लोग विजय मिश्रा से मेरी कौन सी दुश्मनी होगी?
विजय मिश्रा से कोई दुश्मनी है कि नहीं आपकी?
क्या दुश्मनी? मेरा कोई वो ट्रेड अलग है, वो पत्थर बेचता हम पत्थर बेचते हैं, वो सीमेंट बेचता हम सीमेंट बेचता है, ऐसा तो है नहीं। वो आटा बेचता हम आटा बेचते हैं, या कोई ऐसा झगड़ा नहीं है कि हमने ज़मीन जायदाद कुछ बहन बेटी किसी की ले लिया है।
अच्छा, इस आरोप में तब क्या, इस आरोप में कितनी सच्चाई है कि जब मायावती सरकार में आप कैबिनेट मंत्री बने तो आपको इलाहा इलाहाबाद जब हुआ करता था उस समय यमुना पार के इलाके में सत्रह घाट दिए गए
सत्रह घाट दिए गए।
बालू की खुदाई के लिए, और घाटों का मिलना, घाटों का अलॉटमेंट होना कि आप बालू खोद सकते हो ये अलग है, लेकिन वहाँ से बालू निकाल के चैनल करना, बालू निकाल के ले जाना, क्योंकि खनन में माफिया हैं, सब कुछ है, ये सब चलता है, और वो एक बड़ा एक आपके लिए ट्रिकी पॉइंट था, और उस ट्रिकी पॉइंट के चक्कर में वहाँ पे एक छोटा सा स्पार्क होता है और आपके और विजय मिश्रा के बीच में वहाँ से निर्णायक रूप से एक अदावत शुरू होती है, वो दुश्मनी शुरू होती है जिसको आप शायद नकार रहे हैं।
पानी देखिए, अब ये नहीं, नकार नहीं रहा है, ये सब कहानी है, बनाई हुई मनगढ़ंत कहानी है।
क्या सत्रह घाट नहीं अलॉट किए गए नंद गोपाल नंदी को, आपके लोगों को, आपसे संबंध लोगों को,
नहीं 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 नहीं, हमसे संबंधित लोगों को कोई घाट वाट नहीं अलाट किया गया।
बालू के खनन?
बालू खनन का भी मेरा कोई लेना देना नहीं। मेरे खुद की पत्नी के नाम से बालू का पट्टा हुआ था यहीं पे एक घाट,
हम्म। कब?
वो उसी दौरान।
हम्म।
लेकिन विजय मिश्रा, जैसे हम लोग अपना आटा बेचते हैं,
हम्म।
नमक बेचते हैं, हल्दी धनिया मिर्चा बेच रहे हैं, टीवी में प्रचार करते हैं, वैसे ही ये लोग भय का विस्तार करते हैं।
हम्म।
इनका बिजनेस है भय फैलाना।
हम्म। हम्म।
जितना भय फैलाएंगे उतना इनकी कमाई होगी।
हम्म।
तो वहाँ पर कालीन उद्योग और तारे सारे उद्योग हैं, सबसे पैसे वसूली करते हैं। इन्होंने सोचा कि भदोही से बढ़ कर के मेरा भय का विस्तार पूरे प्रदेश में हो जाए, इसलिए उन्होंने बम ब्लास्ट किया या कराया, या करने में दिलीप मिश्रा, विजय मिश्रा, इन सब का हाथ रहा।
हम्म।
तो हमने कहा ना, जैसे हमारा आटा बेचने के लिए हम अपना प्रचार प्रसार करते हैं, तो ये भय का विस्तार करने के लिए कैसे भय का विस्तार हो, इसका जितना भय का विस्तार हो जाएगा, जितना भय फैल जाएगा, उतना लोगों से पैसा मिलेगा। और लोगों को एग्जाम्पल देते कि नंदी को मरवा दी जो मिनिस्टर था तो तुम कौन, तो आदमी डर के पैसा दे दे।
तो मतलब क्या केवल संदेश की लड़ाई थी? कोई कोई पॉइंट था?
बस बस के कोई नहीं, उससे उससे क्या बालू पट्टे से क्या रोल है बालू पट्टे से, वो सब माफिया और हम लोगों का इसका इस विषय पे कोई लेना देना नहीं।
क्या बालू के पट्टे का कोई रोल नहीं था उसमें? कोई लेना नहीं, बस माफियागिरी में फंस गया।
माफियागिरी और मतलब इनका भय का विस्तार करना कि भाई अभी भदोही भर कर रहे हैं, मिर्जापुर कर रहे हैं, तो इलाहाबाद भी हो जाए, कानपुर बनारस भी हो जाए, प्रदेश के मंत्री को मार दिया, नाम आएगा तो प्रदेश में किसी को फ़ोन कर देंगे तो पैसे मिलेंगे।
हम्म। हम्म। नैनी पुल पे क्या हुआ था सर? दिलीप मिश्रा ने आपको शायद मारा वारा था।
आप मंत्री थे,
<laughs> ये सब मनगढ़ंत कहानी है।
एफआईआर हुई थी
नहीं, कोई एफ आई आर नहीं हुई।
दिलीप पे? एफआईआर नहीं हुई?
हाँ ना, नहीं हुई।
दिलीप पे एफआईआर नहीं हुई? मतलब मैं घूमता हूँ प्रयागराज में तो लोग बोलते हैं मंत्री जी से पूछ लीजिएगा कि क्या दिलीप मिश्रा ने उनको नैनी पुल पे नहीं उनको मारा था, क्या ये घटना सच है झूठ है क्या है?
अब देखिए, हम मतलब हम बता दें, नंदी माने बैल, किसी की बस की बात नहीं कि मारे और मार खा के नंदी चले आए। हम अन्याय किसी पर करते नहीं हैं, अत्याचार अपने ऊपर बर्दाश्त नहीं करते।
हम्म।
मतलब रत्ती मात्र सच्चाई नहीं है।
तो खबरें काहे चली इतनी?
पता नहीं कहाँ से खबरें चली है, मैं तो मतलब है नहीं, मैं जितना बता रहा हूँ एकदम फैक्ट है, एकदम सच है और डॉक्यूमेंट्री प्रूफ होगा। हमारे यहाँ गवाही हुई, गवाही में उन लोग के खिलाफ कोई गवाही नहीं देता, हमने गवाही दिया।
आपकी सरकार आई, अब अदावत थी कि नहीं थी, लेकिन आपकी पार्टी की सरकार आई, भाजपा की सरकार आई और विजय मिश्रा के खिलाफ कार्रवाई शुरू हो गई और
उनके कर्म, उनका अपना भाई भतीजा एफ आई आर लिखा रहा है, आप देखिए उसमें ही जा रहे हैं जेल।
मध्य प्रदेश से
उसका भाई भतीजा ने बताई, भाई भतीजे ने अपने भाई की प्रॉपर्टी कब्जा करना, अपने भाई के साथ मारपीट करना, तो भाई भतीजे ने ही तो कराई, उनके रिश्तेदारों ने ही तो कराई भाई।
हाँ हाँ और एमपी से अरेस्ट हुए तो उस, उनकी बेटी ने कहा कि गाड़ी नहीं पलटनी चाहिए।
देखिए, जो ये अपराधी हैं और इनका जब समूल नाश होने लगा तो ये अपराधियों का डर भय सामने आने लगा।
हम्म,
और इसमें क्या बोले कि मतलब जो जैसा करता है वैसा भरता है, एक लाइन की बात। अच्छा सोचो अच्छा होता। देखिए, हमने अच्छा सोचा, अच्छा किया, मेरे साथ कितना अच्छा हुआ। ये इतने बड़े बम ब्लास्ट में जहाँ दो तीन लोग नहीं रहे और मैं बच गया, तो शायद कुदरत का ये आशीर्वाद, कुदरत का करिश्मा, भगवान की कृपा और अच्छा करने की वजह से, अच्छा सोचने की वजह से लोगों की दुआओं का असर ही असर ही तो है इतने बड़े बम ब्लास्ट से बच जाना।
हम्म। सर, आपकी बात में एक चीज़ है कि आप पार्टी के, भारतीय जनता पार्टी के वैश्य समाज का एक बड़ा चेहरा है इस समय, और पार्टी खासकर प्रोजेक्ट भी कर रही है वैश्य समाज के साथ मीटिंग्स वगैरह में आपको लेकर आप, आपके तत्वावधान में आयोजित होना, ये सब चीज़ें हो रही हैं। लेकिन बात ये भी हो रही है कि जिन भी वैश्य बहुल सीटों पर बीजेपी के जो प्रत्याशी हैं उनको नंद गोपाल गुप्ता नंदी के दरबार में एक बार हाजिरी जरूर लगानी पड़ती है।
<laughs> क्या बोलेंगे, इसका कोई जवाब नहीं है। ऐसा मतलब न मेरे मन में भाव रहता है, न मैं कभी ऐसा मन से सोचता हूँ। लेकिन हाँ, समाज के नाते जो भी लोग चुनाव लड़ना चाहते हैं, लड़ते हैं, उनकी पैरवी करता हूँ, उनकी पैरवी करता हूँ और मेरी कोशिश होती है कि उनको टिकट मिले, वो भी चुनाव लड़े, वो भी जीत के आएँ।
हम्म। चलिए सर, अब आ, कुछ मामले हैं, आ, अब ये हम इन मामलों पर आपका पक्ष सुनना है हमको, तो इसलिए पूछा जाना ज़रूरी है। और मैं मोबाइल हाथ में लेके पढ़ूंगा इसलिए क्योंकि मेरे पास थोड़ी डिटेलिंग मैंने लिखी हुई है। आ, केनरा बैंक शाखा प्रबंधक संजीव राय
हम्म हम्म।
नंदी आपके विरुद्ध उन्होंने थाना सिविल लाइंस में एफआईआर दर्ज करवाई कि आपका आपके राइस मिल का अकाउंट एनपीए घोषित था। बैंक ने रुपए मांगे, उसी दिन उस खाते में जो रकम आरटीजीएस से आई थी उसे बैंक में लोन अमाउंट में समायोजित कर दिया था। नंद गोपाल गुप्ता नंदी रुपए पैसे रुपए वापस लेने का दबाव डालने लगे, अपने साथ अकाउंटेंट व अन्य लोगों के साथ आकर शाखा प्रबंधक को धमकाया और नौकरी से निकलवाने की धमकी दी और फोन पर गालियां व जान से मारने की भी धमकी दी। पुलिस ने मामले की विवेचना के बाद नंदी और अकाउंटेंट गणेश के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किया।
अकाउंटेंट गणेश,
हाँ, जो खबरें हैं। और इसमें फिर एमपी एमएलए कोर्ट के पास गए लोग और कहा कि आरोपी जनप्रतिनिधि हैं और सरकार में मंत्री हैं और वाद वापसी कर ली जाए, जनहित में है। कोर्ट ने इस दलील को स्वीकार नहीं किया, बोला कि मुकदमा वापस नहीं होगा। क्या है केस सर? आपने एक बैंक मैनेजर को धमकी दी और पैसे वापस करने का दबाव डाला, एक लोन खाता जो एनपीए हो गया था उस पर।
देखिए देखिए मैं आपको बताता हूँ। बिजनेस बिजनेस करना, बिजनेस में लोन लेना, ये स्वाभाविक प्रक्रिया है, लोग करते हैं और बैंक से लोन उसी को मिलता है। लोन लेना, बैंक का लोन मिलना स्वाभाविक प्रक्रिया, और बैंक ऐसे अंधा होके या ऐसे किसी को पैसे देता नहीं है। मेरी तीन सा तीन करोड़, साढ़े तीन करोड़ की लिमिट थी, साढ़े तीन, साढ़े तीन या तीन करोड़, तीन करोड़ की लिमिट थी। इकतीस लाख पचास हज़ार का टर्म लोन था। बिजनेस है, कभी उधार बेचा किसी को, माल पैसा नहीं आ रहा है, तो तीन महीने अगर ब्याज नहीं जमा होता तो एनपीए हो जाता है अकाउंट। <clears throat> पता नहीं कितने लोगों के अकाउंट एनपीए हुए, फिर जमा किए, रेगुलर हो गए। ऐसा होता है, स्वाभाविक है, और पता नहीं कितने व्यापारियों के साथ होता है। तो मैनेजर आए कि भाई नौ लाख दस लाख रुपया हो गया है, जमा करा दीजिए, नहीं तो एनपीए चला जाएगा, फिर हम आपको धारा इकतालीस या धारा आठ की नोटिस देंगे, कुछ होता है, धारा चौदह की नोटिस देंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने कहा आपको नोटिस वोटिस देने की नौबत नहीं आएगी, आप पंद्रह दिन बीस दिन वेट कर लीजिए।
हम्म।
बोले नहीं नहीं अभी जमा करा देंगे, पंद्रह बीस दिन के पहले नहीं जमा होगा, पंद्रह बीस दिन बाद जमा होगा, कहिएगा दो पाँच करोड़ जमा करा देंगे।
हम्म।
आप सोचिए, आप बिजनेस कर रहे हैं, तीन करोड़ का लोन है आपके पास, साढ़े तीन करोड़ का लोन है, बिजनेस चला रहे हैं, और आप साढ़े तीन करोड़ रुपए बैंक में जमा कर दें और मैनेजर कहे जाओ भागो यहाँ से, खाता बंद, क्या होगा?
हम्म। हम्म।
मेरी जगह कोई दूसरा व्यापारी होता तो आत्महत्या कर लेता, सुसाइड कर लेता।
हम्म।
मैंने साढ़े तीन करोड़ रुपए, तीन करोड़ वो पंद्रह लाख, नौ लाख, नौ या पंद्रह लाख रुपए ओवर ड्यू था।
हम्म। हम्म।
मतलब मेरे पास ऑप्शन था पंद्रह लाख जमा करके अकाउंट रेगुलर हो गया, अपना लेन देन करते रहते, अपना लेन देन करते रहते। लेकिन मेरी आदत है, मैं कभी भी कैश क्रेडिट की जो लिमिट होती है बैंक की, पहले पेन से लिखा जाता था, लाल पेन से लिखा जाता था जब ओडी रहता था, और क्रेडिट लिमिट मतलब पहले डेबिट बैलेंस है तो लाल पेन से और क्रेडिट बैलेंस है तो नीले पेन से लिखा जाता था।
हम्म।
तो मेरी आदत थी साल में एक बार दो बार क्रेडिट मतलब नीले पेन से लिखवा ही देता हूँ लिमिट में।
हम्म।
तो मैंने उसमें पैसा जमा कर दिया पाँच छः करोड़ रुपए, आर टी जी एस करा के, मेरा एक प्लाट बिका था सतरिया में, और पैसा आया हमने जमा कर दिया।
हम्म। हम्म।
मैनेजर को बोला था कि भाई पंद्रह दिन रुको, पंद्रह दिन क्या बारह दिन में जमा कर दिया।
हम्म।
अब हमने पाँच करोड़ जमा करा, हमने फिर दो करोड़ रुपए धान वालों को देना था, धान का सीजन था, हम कहा जाओ दो करोड़ निकाल के लाओ।
हम्म।
तो कह रहा नहीं अकाउंट बंद हो गया। है ये सच्चाई है, ये होना चाहिए।
हम्म।
आप बताओ, आप पत्रकारिता में हो, किसी भी व्यापारी के साथ हो गए सुसाइड कर लेगा कि चल लोन लेने के लिए उसने फैक्ट्री लगाई, इतना प्रॉपर्टी रखा, लोन लिया और लोन में पंद्रह लाख बाकी, पंद्रह लाख दे दिया, पंद्रह लाख देना चाहिए आदमी को, तीन करोड़ जमा किया, पाँच करोड़ जमा किया, तो कह रहे भैया सब लोन बंद, ये अपना एक करोड़ डेढ़ करोड़ ले लो।
हम्म। हम्म।
इतना किसी और व्यापारी के साथ हो तो सुसाइड कर ले, मर जाए या मार डाले, वहीं आत्मदाह कर लेगा बैंक के सामने।
हम्म।
तो जबकि मैनेजर ने बोला था कि नहीं कोई बात नहीं, आप पंद्रह लाख जमा करा दीजिए, मैंने जमा करा दिए पाँच छः करोड़ रुपए। अब पाँच छः करोड़ के बाद वो कह रहा है कि ऐसा है पैसा तो है नहीं।
हम्म।
तो मेरा मैनेजर वाजपेयी जी, ये जो गणेश आप बता रहे हैं, बी के वाजपेयी जी, बी के वाजपेयी आठ दो पंचानवे को, आठ फरवरी पंचानवे को हम रजिस्टर्ड हुए हैं।
हम्म। हम्म।
वो मेरे यहाँ आए, pest control, press control, pest control, pest control ना, हाँ, पेस्ट कंट्रोल में वो काम करते थे।
Pest control. हम्म।
वहाँ से रिटायर होने के बाद मेरे आए। आठ दो पंचानवे में आदमी आया और दो हज़ार नौ दस की कब की घटना है ये,
बारह।
दो ये जो ये घटना सोचो बारह तो पंचानवे और सत्रह साल के बाद, अब साठ साल में रिटायर होता आदमी, अट्ठावन साल में होता था, तो अट्ठावन सात पैंसठ दस पचहत्तर साल का आदमी उनको धमकाएगा।
बारह। हम्म।
मैं अपने मैनेजर के साथ गया, कहा मैनेजर साहब क्या कर रहे हो भाई, क्यों धमकाएंगे?
आप लोगों ने नहीं धमकाया?
हमने कहा हमारा पैसा दे दो भैया।
चलिए। हम्म।
तो कहे नहीं भैया पैसा तो अकाउंट तो बंद हो गया। हम कैसे कैसे क्लोज हो जाएगा?
अकाउंट क्लोज हो गया।
सुनिए, हमने पूरी बात सुन लीजिए, समझ में आ जाएगा। हम कैसे कैसे क्लोज हो जाएगा?
हाँ।
नहीं नहीं सर वो सॉरी मेरा क्लोज हो गया ये वो। तो हमको कौन से कैसे क्लोज कर दिया? तो बोले नहीं सर एक बार आप हेड ऑफिस में बात कर लीजिए। हमका हेड ऑफिस कैसे बात कर लें भाई, हमने जमा यहाँ किया, हेड ऑफिस बात नहीं। बोले हेड ऑफिस, तो हमका हेड ऑफिस आप मेरे साथ चलिए। बोले कल सुबह चलेंगे।
हम्म।
तो हम कहा ठीक है कल सुबह चलिए। कल सुबह जब मैंने फ़ोन किया तो बोले नहीं सर आप पहुँचिए, मैं दस बजे थोड़ा काम है बैंक में आ गया है, दस बजे काम निपटा के पहुँचूँगा।
हम्म।
दस बजे फिर फ़ोन किया तो कहा सर बस मैं, मैं निकल रहा हूँ, मैं सात ही बजे निकल गया।
दस बजे फिर फ़ोन किया तो बोले सर मैं आ गया था यहाँ बारह बजे। बारह बजे फ़ोन किया तो बोले मैं ऊंचाहार तक आ गया था। फिर बैंक मैनेजर वो हमारे हेड ऑफिस ने कहा कि तुम मत आओ, आने दीजिए, हम बात कर लेंगे।
हम्म।
मैं गया वहाँ तो मुझसे बातचीत की है। फिर मैंने उससे पूछा आए नहीं? बोले नहीं नहीं, हमको हेड ऑफिस ने कहा कि मना कर दिया, मैं आधे रास्ते से वापस आ गया।
हम्म।
तो मैंने कहा कोई बात नहीं, तुम वहाँ रहना, मैं आ रहा हूँ, आपके हेड ऑफिस से मिल के आ रहा हूँ। हेड ऑफिस वालों ने कहा कि आप लोन का नया अप्लाई कर दीजिए और हम आपको लोन कर देंगे।
हम्म।
तो मैंने कहा कि अगर हम नया अप्लाई कर दें और आप लोन कर देंगे, दो चार दिन लग ही जाएगा, तो तुम कौन, तुम्हारे जैसे सौ बैंक, जो आदमी पाँच करोड़ रुपए की लिमिट, तीन करोड़ की लिमिट एक बार में जमा कर सकता तो उसको तो सौ बैंक देने के लिए तैयार खड़ा रहेगा।
हम्म।
लेकर हम डिफ़ॉल्टर थोड़ी रहे कि हम लेके भगे रहे, आप हमको मांगते रहे, ढूंढते रहे, नहीं दिया।
हम्म।
हम एक बार में अगर पाँच करोड़ रुपए किसी तीन करोड़ की लिमिट में जमा कर सकते तो कोई भी बैंक हाथों हाथ लेके दे देगा, नहीं लेना है लोन हमें।
हम्म।
फिर हमने उससे कहा कि हम आ रहे हैं, तुम रहना, हमें मिलना है, बात करनी है, हमारी प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी के पेपर दो।
हम्म।
तो कहा ठीक है, मैं जैसे ही कुंडा पहुँचाऊँगा मेरे पास पत्रकारों का फ़ोन आ गया कि आपने मैनेजर को धमकी दी है, एफ I R लिख रही है। समाजवादी पार्टी की सरकार थी, ये लोग सोचते थे कि हम नंदी पे, मेरे ऊपर दस लाख रुपए लूटने का मुकदमा लिख गया, पिस्टल लूटने का मुकदमा लिख गया, केवल इसलिए कि जो हम सुप्रीम कोर्ट में लड़ रहे हैं इनसे समझौता कर लें।
अच्छा। अच्छा। हम्म। आ, अभी आपने कहा कि विजय मिश्रा के आ, भाई भतीजे उन पर केस करवाते हैं। तेरह फरवरी 2022 की घटना है। सिविल लाइंस थाने में आ, इलाके में एक अग्निपथ अपार्टमेंट से, अब अग्निपथ कॉलोनी है, वहाँ पे एक एडवोकेट रहती हैं। उन्होंने कहा कि सुरेंद्र सिंह जो उनके पड़ोसी हैं उनसे झगड़ा होता रहता है। तीन फरवरी को एक एक्सीडेंट होता है उनके यहाँ और एक्सीडेंट में सुरेंद्र सिंह अभद्रता करते हैं और गाड़ी में बिना नंबर प्लेट की गाड़ी में सवार मंत्री नंदी के भाई निकलते हैं और बोलते हैं कि आज असलहा नहीं लेकर आया हूँ, कल सुबह आकर देखूंगा।
क्या तारीख को?
तेरह फरवरी दो हज़ार बाईस।
आज क्या तारीख है?
आज है तेईस फरवरी।
आप सोचिए कितना झूठा आरोप है। एक बात फिर भी मैं अपने भाई को सेफ नहीं कर रहा हूँ।
हम्म।
आपको कृष्ण गोपाल गुप्ता, आपको याद होगा या पता कर लीजिएगा, पता नहीं आप क्या क्या डिटेल लाए हो, ये डिटेल नहीं लाए कि मैं मंत्री बनते ही सगे मामा के लड़के और सगे बुआ के लड़के, मामा का लड़का मतलब मम्मी का भाई, बुआ का लड़का मतलब पापा की बहन, इन दोनों लोगों के खिलाफ फैक्स भेज करके मुट्ठी खान थाने में एफआईआर लिखा दिया।
क्या नाम है भाई साहब का? हम्म। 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 अच्छा।
एफआईआर इस बात के लिए लिखा दिया कि नौकरी के नाम पे पैसे ले रहे थे।
अच्छा।
तो जब मामा के लड़के मतलब मम्मी का भाई, बुआ का लड़का मतलब पापा की बहन, इन दोनों को एफआईआर लिखा के जेल भेज दिया, तो हम किसको छोड़ सकते हैं?
हम्म।
हमने कहा कि हम अन्याय करते नहीं, अत्याचार करते नहीं, अत्याचार अपने ऊपर बर्दाश्त नहीं करते।
मेरा जो भाई है, जब मैं विधायक का चुनाव लड़ रहा था तो भी अखबारों में कभी निकलता था नंदी के भाई ने चलाई गोली।
हम्म। हम्म।
मैं विधायक नहीं था, नंदी के भाई से इस चीज़ का विवाद।
जी।
मैंने एक दो बार समझाने का प्रयास किया कि भाई क्यों विवाद करते हो, नाम मेरा निकलता है और किसी का पैसा बाकी है किसी तो कह दो, उसने हमसे कहा कि क्या तुमसे पूछ के दिए थे क्या, क्यों तुम्हारा नाम, हाँ तुम्हारा नाम क्यों निकालते हैं, वो जाके प्रेस वालों से पूछो, हमसे क्यों पूछ रहे हो।
हम्म। भाई ने कहा। हम्म।
तो मैंने घर छोड़ दिया, मैं दूसरे घर में रह रहा हूँ, मतलब जो अपना पेरेंटल घर है वो घर हमने छोड़ दिया।
वहाँ पे।
हाँ, और लिखा पढ़ी में मतलब जो होता है सूट फाइल करके कि मेरे भाई से किसी भी कृत्य से मेरा कोई लेना देना नहीं है, ये विधायक बनने के पहले की बात है,
हम्म। हम्म। अच्छा।
विधायक बनने के पहले की बात है। लिखा पढ़ी में ये सब चीज़ें हो चुकी है, प्रेस को दे चुके हैं, मीडिया को दे चुके हैं, कोर्ट का ऑर्डर मेरे पास है। उसके बाद भी आज अगर ये निकालते हैं तो बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है और ये निकालना चाहिए। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने सगे मामा के लड़के के खिलाफ, सगे बुआ के लड़के के खिलाफ एफ I R लिखाने में कहीं कोताही नहीं की, कहीं कमज़ोरी नहीं की कि एक ये मैसेज होना चाहिए। मेरे, मेरी, मेरी मम्मी नाराज़ हो गई मुझसे,
हम्म।
क्योंकि आपको भी अभी मैं पूछूं आपकी बुआ का नाम तो आपको याद होगा, फूफा का नाम आपको जोर लगाना पड़ेगा तो किसी से पूछना पड़ेगा, मामा का नाम याद होगा, मामी का नाम पूछना पड़ेगा किसी से। जनरली बुआ का नाम याद रहता है आदमी को,
हाँ, मतलब जिनसे हम डायरेक्टली रिलेटेड हैं उनका पता होता है, जिनसे जिससे वो शादी किए उनसे अक्सर कभी लोग भूल जाते
मामा का याद रहता है, हाँ हाँ, तो वो नहीं। तो मैंने कहा कि चलो अब वो जेल चले गए, एक मैसेज हो गया, अब इनको छुड़वाना है। तो मम्मी से हमने कहा मम्मी वो गीता बुआ वाले फूफा का नाम बता दो। कहीं काहे बारे हम कहा वो जो ये लोग जेल चले गए तो छुड़वाना है। कहीं रहा तो बड़के मंत्री बने हो, हम छुड़वा ले। मतलब गुस्सा हो गई, दो महीना बोली नहीं हमसे, बात नहीं करी।
मम्मी आपकी।
हाँ, ये इसलिए मैंने आ, मतलब कि कोई भी व्यक्ति मेरे नाम का दुरुपयोग ना कर सके, मैंने ये एफ I R लिखाई।
हम्म। हम्म।
तो आज जो अखबार निकाल रहा है, अखबार कह रहा है, मीडिया कह रही है, या उसकी एप्लीकेशन आप देखिए कि मैं असलाहा आज लेके नहीं आया हूँ, कल लेके आऊँगा, मनगढ़ंत कहानी नहीं लगती आपको?
हम्म। हम्म।
आप पत्रकार हैं, दुनिया देखे हुए हैं, इसको देख नहीं
मैं तो सर, हाँ, मैं आप अगर इंट्यूशन की बात कर रहे हैं तो पत्रकार,
इस नहीं, मैं उसी मतलब एक ह्यूमन, आप ऐसे सोचिए जितनी इसमें कहानी नहीं लग रही कि कहानी बना के लिखा गया है।
मैं कौन होता हूँ सर जज करने वाला, मैं सुनने वाला इंसान बैठा हूँ यहाँ पे।
नहीं, आप, आप जज करने वाले नहीं, नहीं तो मैं फिर भी, फिर भी, फिर भी मेरा इससे कोई लेना देना नहीं, ये जग जाहिर है और एक एक प्रेस वाला, मीडिया वाला भी जानता है।
मैं अभी आपकी अब हाँ, हम्म।
और बस इसको मैं मतलब बहुत तूल देना नहीं चाहता ना, इस पर मैं इस पर ज़्यादा कोई बात करना चाहता।
अच्छा, आपके घर की बता रहे थे आप, घर के बारे में बताए तो मैं घर आ रहा था और गली में घुसा, एकदम मस्त झकझक झकझक लाइट लगी हुई है, सारे मकान एक रंग में रंगे हुए हैं।
जिसको भगवा रंग कहते हैं, उस रंग में रंगे हुए हैं।
हम्म।
आप इस सरकार में जब मंत्री बने तो उसके बाद किए हुए
हाँ, ये शायद 2019 में हुआ, 2018 में? 19 में? ना ना, उन्नीस में, उन्नीस में हुआ।
उन्नीस में हुआ।
देखिए, मैं 12 जुलाई 2010 को मेरे ऊपर बम ब्लास्ट हुआ।
कमल कुमार केशरवानी कौन है सर? हाँ हाँ।
12 जुलाई 2011 से मैं पुनर्प्राप्त जन्मोत्सव मनाता हूँ।
ठीक है।
उस जन्मोत्सव में अ, क्योंकि मैं मुझे ऐसा लगता है मेरा जो दूसरा जीवन है, भगवान शिव जी को मैं जल चढ़ाने जा रहा था, सावन का महीना है, महीना था तो शायद उन्होंने ही मुझे नई ज़िंदगी दी है।
हम्म। हम्म।
तो मैं ठीक उसी समय जिस समय बम ब्लास्ट हुआ था उसी समय रुद्राभिषेक शुरू करता हूँ, पूजन करता हूँ और भंडारे का कार्यक्रम आयोजित होता है।
हम्म।
तो ये साल दर साल होता रहा। अभी पेंट माई सिटी के तहत,
हम्म।
नहीं, पेंट माई सिटी में बहुत जगह पुल पे देख रहा हूँ, बहुत जगह पेंट करा दिया गया। बनारस देखेंगे, अयोध्या देखेंगे, आप हजरतगंज देखेंगे, उसी तरह से।
जी जी जी।
तो पेंट माई सिटी के तहत इसको डेवलपमेंट सजाने का प्लान किया गया, सजाने का काम किया गया।
हम्म।
एक समाजवादी पार्टी के नेता,
हम्म, आपके और कमल कुमार केशरवानी दो लोग और दो चार लोगों के ऊपर उन्होंने केस लिख आपके ऊपर नहीं केस लिखवाया कि ज़बरदस्ती धमका के पुतवा दिया।
मेरे मेरे ऊपर तो नहीं लिखा था। हाँ,
कमल कुमार केशरवानी कुछ लगते हैं आपके ना? कजिन ब्रदर शायद।
नहीं नहीं, देखिए, कमल कुमार केसरवानी बच्चा मेरा जो बता रहा हूँ ना, कृष्ण गोपाल गुप्ता, ये मेरा सगा भाई है।
हम्म। जी।
मेरी मम्मी के की तीन बहनें हैं,
हम्म।
तीनों बहन आज भी वो एक करेटी में रहती है गांव में, एक धमसेड़ा में रहती हैं। उनके बच्चे आज भी किराने की दुकान और कॉस्मेटिक की दुकान चलाते हैं, कोई सब्जी भाजी बेचता है। मम्मी मान लीजिए मनौरी हमारा ननिहाल है, तो पूरा गांव ननिहाल है, मामा नाना करके हम लोग सम्मान देने का काम करते हैं, मौसी करके हम सम्मान।
हम्म। हम्म।
तो मम्मी के दादा की लड़की है, उन्हीं का बेटा है।
अच्छा, तो क्या धमकाने के जो आरोप लगे, जो एफ I R दर्ज हुई?
सब फर्जी। देखिए, आप कह रहे हैं जब समाजवादी पार्टी का कोई ने, विरोधी नेता इस तरह, आप जाइए यहाँ से सौ घर में सर्वे करिए, सौ घर में, और सौ घर के सर्वे करने के बाद आइए मेरे साथ बैठिए।
हम्म।
अच्छा, पत्रकार बन के पूछ लीजिए, गैर पत्रकार बन के ऐसी ही दिल्ली से आए सर्वे करने आए पूछ लीजिए, मेरा नाम लेके पूछ लीजिए, बिना नाम लिए पूछ लीजिए, सौ में सर्वे करके आइए बैठिए।
हम्म।
तो सौ में अगर आपको नब्बे आदमी बोले कि नहीं यार अच्छा आदमी है, अच्छा इंसान है, कभी किसी पे अन्याय अत्याचार नहीं किया, पंद्रह साल की राजनीति में एक आरोप नहीं लगे, तो ऐसे ही अब तमाम कोई किसी को आरोप लगा करके अपना उल्लू सीधा करना, चुनाव के समय ही ऐसी बातें क्यों आती हैं?
हम्म। फेयर इनफ। स्टाम्प भी था सर आपके पास? स्टाम्प विभाग भी था।
हाँ,
स्टाम्प विभाग में साढ़े तीन सौ तबादलों की फाइल सीएम yogi adityanath के पास पहुंचती है तो वो आंखें तरेरते हैं। स्टाम्प विभाग आंखें तरेरते हैं,
क्या करते हैं? अच्छा, आपको
हमको काहे तरेरेंगे हम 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 क्योंकि क्योंकि आ, क्योंकि आंख इसलिए तरेरते हैं कि नंद गोपाल गुप्ता नंदी को स्टाम्प विभाग से अलग किया जाता है, उनके उनके खिलाफ आपके द्वारा की गई किए गए तबादलों को तुरंत निरस्त कर दिया जाता है।
तो फिर हमको कहाँ तरे नहीं, कहाँ से आपने आंख देख लिया तरे रे? <laughs> नहीं नहीं, हमको अलग नहीं किया जाता, सुन लीजिए। मंत्रिमंडल का, मंत्रिमंडल का रिसफल होता है, वित्त मंत्रालय किसी के पास चला जाता है, एजुकेशन किसी के पास चला जाता है, किसी के पास, पूरा रिसफल होता है, वो रिसफल हुआ, उसमें कौन सी मतलब इसमें नई बात क्या हो गई?
तो क्या तबादलों पर तबादलों पर अंदर कोई अंतर्विरोध नहीं हुआ था सर?
अरे मेरे पास एक मंत्रालय, एक मंत्रालय जाने के बाद तीन मंत्रालय आ गया, अल्पसंख्यक कल्याण विभाग आ गया, बिल्कुल अंतर्विरोध नहीं हुआ था।
अच्छा, तबादलों पे तबादलों में कोई अंतर्विरोध नहीं हुआ था सर?
संघ
क्या आपके द्वारा किए गए तबादलों को सीएम yogi ने रोल बैक नहीं किया था, वापस नहीं किया था?
नहीं नहीं, सीएम yogi जी देखिए इस प्रदेश के मुखिया हैं, प्रदेश के मुखिया को सबकी बातों को सुनने का अधिकार है, सुनते हैं। और yogi जी न्याय करने वाले इंसान हैं, yogi जी सबकी बातों को सुनते हैं।
हम्म
उसमें उनका संघ जा कर के मिला कि भाई हमारे साथ बीमारी हजारी तमाम चीज़ें लगा करके दिया, तो उन्होंने एक दो को निरस्त करने से अच्छा सभी निरस्त कर दिए।
हम्म
अपनी उन्होंने तकलीफ़ बताई कि मेरी ये तकलीफ़ है, मेरी ये तकलीफ़ है, जबकि जो भी ट्रांसफ़र हुए थे तो कहीं कोई सीनियर मिनिस्टर की चिट्ठी से हुए थे, कोई सीनियर, एक पॉलिसी बनी थी कि पंद्रह साल से जो भी क्लर्क बाबू हैं वो दादागिरी करते हैं और दादागिरी में आ, कोई सब रजिस्ट्रार को मारपीट करा देता है, कोई सीएमओ के साथ मारपीट करा देता है, तो वो एक नीति बनी थी, उस नीति के तहत तबादले हुए थे।
अब हम्म आप माइनॉरिटी वेलफेयर, हज और वक्फ ये सब देख रहे हैं विभाग। गाजियाबाद में हज हाउस बना था, उसको कुछ बदल दिया गया,
कहाँ बदल दिया गया?
कैलाश मानसरोवर।
ना ना,
और yogi जी जाते हैं तो कहते हैं कि पिछली सरकारों में हज हाउस बनवाए जाते थे, हम कैलाश मानसरोवर भवन बनाने वाले।
नया बन रहा है कैलाश मानसरोवर भवन, हज हाउस से उसका कोई लेना देना नहीं।
क्या हज हाउस और अस्सी बीस कब्रिस्तान शमशान, क्या माइनॉरिटी वेलफेयर मिनिस्टर होने के नाते मंत्री हैं, सरकार हैं आप, क्या कहेंगे आप
देखिए
इस पूरे नैरेटिव पे जो बार बार पिछली सरकारों पे ये कहने के साथ कि पिछली सरकारों ने क्या किया क्या नहीं किया, लेकिन हम फिर वो आप अस्सी और बीस जैसा भी बयान जोड़ते हैं।
इस देश के
कई कई इलाकों में हम जाते हैं, मुस्लिम मतदाताओं से मिलते हैं, वो कहते हैं कि सर बीजेपी की नीतियाँ अच्छी हैं, मान लीजिए हम ये मान भी लें, तो ये अस्सी और बीस क्या है? क्या हम बीस उनके एजेंडे में शामिल नहीं हैं, उनके पॉलिटिकल मोटिव में शामिल नहीं हैं हम?
अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री का क्या सोचना है इस पर?
देखिए, समाजवादी पार्टी, बसपा और कांग्रेस ये मुस्लिम समाज को डरा डरा करके वोट तो लेती रही, कभी इनके विकास के बारे में उन्होंने सोचा नहीं, कभी इनको आगे बढ़ने के लिए सोचा नहीं। इनके बेटे पंचर बनाए, इनके बेटे स्कूटर के मिस्त्री रहे, इनके बच्चे फुटपाथ पर पंचर की दुकान लगाएँ, यहीं तक उनको सीमित रखा, डरा के वोट लिया, इनके विकास के लिए इनके लिए कुछ किया नहीं। हमारी सरकार ने सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास सिर्फ नहीं है नारा, यह है उद्देश्य हमारा, धरातल पर दिखाने का काम किया, धरातल पर दिख रहा है। कितने मुस्लिम समाज, मुस्लिम देशों में ट्रिपल तलाक पे बैन है और यहाँ पर बैन नहीं था, किसी ने हिम्मत नहीं करी। आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस कानून को पास करा करके कितनी बहनों को, कितनी माताओं को उनका सम्मान वापस दिलाने का काम किया। किसी की बेटी होती, किसी की माँ होती, किसी की बहन होती है, तीन तलाक कहा उसकी जीवन, उसका जीवन खराब हो जाता है, तो वो दिलाने का, देने का काम किया। अल्पसंख्यक वित्त विकास निगम है जिसमें बच्चों को पढ़ाने के लिए, बच्चों को रोज़गार करने के लिए लोन दिए जाते हैं। सपा बसपा के समय में बंद पड़ा था, हम आए उसको चालू किए, चालू करके उनको लोन दे करके उनको आगे बढ़ाने का काम किया। तो देखिए ये इस पर कोई भी मुझे नहीं लगता कि चर्चा या बहस की ज़रूरत है। हमारे पास मंत्रालय आया, मंत्रालय में हमने काम किया।
मंत्रालय ने काम किया, सरकार ने काम किया, तो सरकार को इस तरह के बयानों का सहारा क्यों लेना पड़ रहा है?
मुझे नहीं पता कोई बयान का सहारा लेना पड़ रहा है। हमने सबके लिए काम किया और सभी का हमको वोट मिल रहा है।
तो चुनाव के लिए आपको शुभकामनाएं Nandi ji.
Thank you, thank you.
और रात को सवा दो बज गया है इस बातचीत को करते करते, पता नहीं कब शुरू हुई, कब कंक्लूड होने के कगार पे है। हम लोगों ने नहीं सोचा था इस समय ऐसी बातचीत, इतनी लंबी बातचीत कर सकेंगे, क्या होगा। बहरहाल इन किस्सों पे, इन कहानियों पे, इस पूरी बातचीत पर आपकी क्या राय है? कुछ हमसे छूट गया हो तो क्षमा के साथ हमें कमेंट सेक्शन में लिख कर बताइएगा कि आप ये सवाल पूछ सकते थे। हो सकता है अगली बार हम पूछेंगे, हो सकता है अगली बार फिर से बातचीत होगी तो हम उन सवालों को फिर से तमाम तथ्यों के साथ पिरो कर रखेंगे सामने, मंत्री जी के, लोगों के, आप सभी के सवाल। आप अपना ख्याल रखिएगा, Lallantop देखते रहिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।